Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, क्लास 6 हिस्ट्री का चैप्टर। चैप्टर है आपका Ashoka the emperor who gave up war. बड़ा इंटरेस्टिंग चैप्टर है, ठीक है। हेडिंग से ही देखो क्या बता रही है हेडिंग कि Ashoka के बारे में पढ़ेंगे। Ashoka रूलर थे, कौन थे, कहां थे, कैसे थे, क्या थे, वो सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा इस चैप्टर में। साथ ही साथ अगर सफिक्स आप देखोगे तो क्या लिखा है, the emperor who gave up war, मतलब इन्होंने लड़ाई छोड़ दी थी। क्या हुआ होगा ऐसा कि इन्होंने लड़ाई छोड़ दी थी, ठीक है। तो जिज्ञासा चैप्टर की हेडिंग से ही बन जाती है अपने अंदर, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम सिस्टमेटिकली सारी चीजों को समझते चलेंगे। पहला वीडियो लेक्चर, जैसा आपको पता है अभी तक हम जितना पढ़ के आए हैं, पहला video lecture introductory video lecture होता है जिसमें मैं आपको चैप्टर की थीम समझाता हूं कि चैप्टर किस बारे में है, चैप्टर में आप क्या-क्या टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं, हम वो सारी चीजें इस वीडियो लेक्चर में देखने वाले हैं, समझने वाले हैं। चलो, हमारा चैप्टर स्टार्ट होता है रोशन की स्टोरी के साथ में, स्टोरी ऑफ रोशन। अब रोशन कौन है, तो रोशन ये है, ठीक है, आप ही की तरह सिक्स क्लास में एक स्टूडेंट है। तो उसकी कहानी सुनो जरा क्या है। अभी आप सोच रहे होंगे सर रोशन तो लड़कों वाला नाम है, यहाँ पे तो ये लड़की है, तो एक लड़की ये भी है ना, तारक मेहता में आती है रोशन, ये भी रोशन, इसका हस्बैंड भी रोशन, तो जनरल न्यूट्रल नाम है ये, ठीक है। तो रोशन किसी का भी नाम हो सकता है। अब देखो क्या है यहाँ पे कहानी। कहानी सिंपल सी ये है कि रोशन को उसके दादाजी जो है वो पैसे देते हैं उसके बर्थडे पे, सभी को पैसे मिलते हैं, तो रोशन को भी वैसे ही पैसे मिलते हैं। अब रोशन बड़ी खुश है कि उस पैसे से वो क्या करेगी, सीडीज खरीदेगी, ठीक है। पहले के समय में, आज तो क्या है कि आप सब कुछ मोबाइल में कर लेते हो, पहले गेम आते थे सीडीज में, पहले छोटा एक कह सकते हैं वीडियो गेम आता था, उसके लिए सीडीज खरीदना पड़ती थी। तो रोशन भी उस तरह से खुश थी कि हाँ वो सीडी खरीदेगी। अब लेकिन उससे ज्यादा खुशी उसको इस चीज की भी थी कि वो, वो जो नोट उसे मिला था, ठीक है, जो करेंसी उसे मिली थी, तो अब छोटे बच्चे हैं, दस रुपए देंगे, ज्यादा थोड़ी ना देंगे, तो उसे जो करेंसी मिली थी उस करेंसी को वो देख रही थी, फील कर रही थी। उस करेंसी पे वो क्या देखती है कि एक तरफ तो गांधी जी मुस्कुरा रहे थे, ठीक है, तो हमारे राष्ट्रपिता मुस्कुरा रहे थे नोट पे, खुश हुई देख के। फिर वो क्या देखती कि उसी नोट पे बाजू में छोटा सा एक एम्बलम बना हुआ है, ठीक है, लॉयन दिखा उसको वहां पे, एक नहीं तीन तीन लॉयन दिखे। तो आप भी अब देखना अपने अपने पास अगर पैसे हैं, आपके दादाजी ने भी आपको दिए हैं, तो क्या करना उस पर देखना, बाजू में नीचे में छोटा सा एक ये शेर वाला एक जो सिंबल बना हुआ ये क्या चीज है, ठीक है, नीचे सत्यमेव जयते लिखा हुआ ये क्या चीज है। तो इसे जब आप देखोगे ना तो इसके पीछे एक पूरी की पूरी कहानी है। ये हमारा राष्ट्र प्रतीक, हमारा नेशनल एम्बलम है, ठीक है, ये क्या है इसकी भी कहानी आपको इस चैप्टर में जानने को मिलेगी। और ये जो नेशनल एम्बलम है वो इस चैप्टर से जुड़ा हुआ है, Ashoka the emperor who gave up war, ठीक है, नेशनल एम्बलम Ashoka से जुड़ा हुआ है, कैसे जुड़ा हुआ है, क्या है, वो पूरी कहानी आपको इस चैप्टर में जानने को मिलेगी, ठीक है। तो ये बच्चों वाली कहानी यहाँ पे कंप्लीट होती है। अब जो कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं तो इस चीज को कनेक्ट करना थोड़ा सा, ठीक है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही है कि connect the chapter with the previous chapters, previous chapter से रिलेट करो। अभी तक आप जितने भी चैप्टर पढ़ के आए हो, सिक्स्थ हिस्ट्री में आप क्या देख रहे हैं, आप देख रहे हैं कि एंशिएंट हिस्ट्री पूरा आप कंप्लीट करने वाले हैं। तो उस एंशिएंट हिस्ट्री के हम कह सकते हैं कि जो हमारी ट्रेन चली आ रही है वो बीच रास्ते में आ गई है अब, ठीक है। आपने कहां से स्टार्ट की चीजों को, तो आप देखोगे स्टोन एज से हम पढ़ते आए हैं। हमने देखा कि पहले किस तरह से इंसान जो थे वो आ, मतलब पॉलिटिकली कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ था, इंसान जो थे पत्ते वगैरह लगा के घूमते रहते थे, ये सारी चीजें थी। तो वहां पे आप देख रहे हो कि अर्लीस्ट ह्यूमन सोसाइटी जो थी वो आपने समझा। हम धीरे धीरे हंटर गैदरर्स से क्या हो गया, सेटल्ड लाइफ जीने लगे। बीच में एक अर्बनाइजेशन की वेव आई, तो जिसे हमने इंडस वैली सिविलाइजेशन वाले चैप्टर में समझा, ठीक है। अब इंडस वैली सिविलाइजेशन का भी डिक्लाइन हो गया। उसके डिक्लाइन होने के बाद में, ठीक, फिर जीरो से वापस चीजें स्टार्ट होती। तो आपने जो वैदिक लिटरेचर वाला वैदिक पीरियड देखा, उसमें भी आपने अर्ली वैदिक पीरियड को जो वैदिक टेक्स्ट थे जैसे ऋग्वेद वगैरह उससे समझा, ठीक है। वो ऋग्वेद के बाद में जैसे आपने देखा तो लेटर वैदिक पीरियड में दूसरे वेद, सामवेद, यजुर्वेद, ये सब कुछ देखा, ठीक है। और लगे लगे उसके साथ में फिर और क्या डेवलपमेंट हुआ, तो आप पॉलिटिकल सिस्टम बनने लगा कि जो गना, जो जनपद हुआ, जन हुआ करते थे, जन से जनपद बने, जनपद से महाजनपद बने, तो एक पूरा ट्रांजिशन, ठीक है। अब इस चीज को अगर हम टाइमलाइन पे देखें तो कैसी जाएगी चीजें कि ये बिफोर जीरो है मान लो, ठीक है। तो इसके पहले आज हम कहां जी रहे हैं, 2020 में जी रहे हैं। इसके पहले का जो टाइम पीरियड रहा जीरो के पहले का, तो वो स्टोन एज से 2 मिलियन ईयर अगो, उस टाइम पीरियड से अगर देखोगे तो उस टाइम पीरियड से आपने देखा कि हाँ क्या क्या डेवलपमेंट होते आए। सारे डेवलपमेंट देखने के बाद में आपने जहां पे वैदिक सोसाइटी को पढ़ना चालू किया, वैदिक सोसाइटी को कब पढ़ा आपने, 1500, ठीक है। वैदिक सोसाइटी को जैसे आपने 1500 से पढ़ना चालू किया, 1500 क्या लिखेंगे इसे हम, इसे लिखेंगे बीसीई, ठीक है, बिफोर कॉमन एरा या फिर बिफोर क्राइस्ट। तो ये यहां से जब आपने कहानी पढ़ना चालू करी तो अभी पिछले कुछ चैप्टर्स में, दो तीन चैप्टर में आपने क्या क्या देख लिया, ठीक है। दो तीन चैप्टर में आपने जैसे पूरी वैदिक सोसाइटी को समझा, वैदिक सोसाइटी के खत्म होते होते फिर क्या है, महाजनपद जब बनना चालू होते हैं तो उस महाजनपद को देखा आपने। अब उन महाजनपद को जब आपने पढ़ा था तो महाजनपद में आपने एक इंटरेस्टिंग चीज क्या देखी थी कि सोलह महाजनपद, ठीक है, सोलह बड़े बड़े स्टेट्स बन गए। उन सोलह स्टेट में से एक था मगध। मगध की भी कहानी सुनी आपने। अब मगध की जो कहानी सुनी आपने, ठीक है, देखो कनेक्ट करना, मैं आपको पूरी हिस्ट्री अभी तक जितनी पढ़ के आए हैं उसका एक समराइज भी दे रहा हूं। तो मगध की जो कहानी आप पढ़ के आए हो, तो मगध की कहानी के बाद में क्या होता है कि मग, मैंने आपको बताया कि जैसे नंदा डायनेस्टी जो थी, नंदा डायनेस्टी से पहले अगर जैसे देखोगे तो क्या है, बिंबिसार, अजातशत्रु, इनके बारे में आपने पढ़ा, ठीक है, हरियंका डायनेस्टी जो थी, तो उनके टाइम पीरियड में मगध फ्लरिश होना चालू होता है। और मैंने आपको तब भी यह बताया था कि मगध कल को जाके एक बहुत बड़ा एम्पायर बनेगा मगध का, ठीक है। तो अब वो बारी आ गई है। अब आप देखोगे कि Ashoka, Ashoka से पहले जैसे देखोगे तो उनके दादाजी, ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य, उनके टाइम पीरियड में ये जो मगध था ये बहुत आ, मतलब इसकी फाउंडेशन रखी गई मौर्यन एम्पायर की, और ये मौर्यन एम्पायर जो है बहुत बड़ा एम्पायर बनेगा Ashoka के टाइम पीरियड तक। तो जो पूरी कहानी है ना, वो कहानी आपको इस चैप्टर को जानने, आपको इस चैप्टर में जानने को मिलेगी। आगे ना समझ में देखो, थीम जानना सबसे ज्यादा जरूरी है। फैक्ट्स कोई भी पढ़ लेगा, कोई भी पढ़ा देगा आपको, ये ये फैक्ट है, ये पढ़ना है, एनसीईआरटी की बुक पढ़ लोगे समझ आ जाएंगे फैक्ट, लेकिन उसकी कनेक्टिविटी सबसे ज्यादा जरूरी है। जहां पर आपने चीजों को कनेक्ट कर लिया वहां पे चीजें बहुत ज्यादा आसान हो जाती है। क्लियर है? तो ये ध्यान रहेगा यहां तक की कहानी, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे कि ये लेटर वैदिक पीरियड खत्म हो गया, महाजनपद बनना चालू हो गए, और उन महाजनपद में भी एक महाजनपद जो है, ठीक है, वो बहुत बड़ा महाजनपद रहेगा। जैसे हम देखें तो 321 में आ, कहीं ना कहीं फाउंडेशन रखी गई थी मौर्यन एम्पायर की, 321 बीसी में, ठीक है। तो उस टाइम पीरियड में जब चंद्रगुप्त मौर्य ने आ, कह सकते हैं कि मौर्यन पीरियड का फाउंडेशन रखा, तो आपको इस चैप्टर में पूरा मौर्यन पीरियड को समझना है, मौर्यन पीरियड में क्या पॉलिटिकल डेवलपमेंट हुए वो समझना है। अब यहां पे सवाल सीधा से आ जाता है, एम्परर है मतलब एम्परर का एम्पायर होगा, तो वो किंगडम से एम्पायर तक की कहानी जो है वो भी आपको इसी चैप्टर में जानने को मिलेगी, ठीक है। तो मैंने आपको थीम समझा दी कि चैप्टर किस बारे में बात करने वाला है, टॉपिक्स क्या क्या होंगे हमारे, ठीक है, टॉपिक्स क्या क्या होंगे वो मैं आपको समझा देता हूं। तो हमारे ये सारे, ये नहीं, ठीक है, ये सारे टॉपिक होने वाले हैं। क्या है देखो, हम सबसे पहले समझेंगे a very big kingdom and empire. जो मैंने आपसे कहा ना कि किंगडम से एम्पायर कैसे बनेगा, हम दोनों को एक, एक दूसरे की जगह यूज कर लेते हैं यूनानिमसली, कि किंगडम भी बोल देते हैं, एम्पायर भी बोल देते हैं, लेकिन नहीं, दोनों में डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है कि किंगडम से एम्पायर कैसे बना, किंगडम क्या है, एम्पायर क्या है, वो इस टॉपिक में मैं आपको समझाऊंगा, ठीक। फिर हम देखेंगे ruling the empire. Ruling the empire मतलब क्या कि आपने बहुत बड़ा एक साम्राज्य बना लिया अपना, तो साम्राज्य को चलाओगे कैसे, उस समय पे कैसे चलाया गया होगा अशोक के टाइम पीरियड में, तो रूलिंग the empire topic में हम वो चीज समझेंगे। फिर अगला क्या है, the emperor and the capital city. The emperor and the capital city, तो इसमें आपको मेगास्थनीज जो है, ठीक है, मेगास्थनीज कौन है ये भी समझाऊंगा मैं वहीं पर, ठीक है। जैसे जैसे टॉपिक अनफोल्ड होते जाएंगे वैसे वैसे चीजें समझ में आते जाएगी। तो मेगास्थनीज के द्वारा जो अकाउंट लिखा गया है उसे देख के हम समझेंगे कि कैसे एम्परर जो है वो एम्परर जो था वो कैपिटल सिटी को कैसे चलाता था, कैपिटल सिटी कैसी थी, वो सारी कहानी, ठीक है। इसमें और आपको बहुत सारे दूसरे भी फैक्ट्स बताऊंगा मैं। फिर हम देखेंगे Ashoka a unique ruler and Kalinga war. अब क्या होता है, Ashoka जो है ना, अब ये तो आपको Ashoka का आपने नाम सुना होगा, प्रोग्राम में देखा होगा, मूवीज में देखा होगा, बहुत सारी अलग अलग जगह देखा होगा, लेकिन Ashoka जो है तो Ashoka को एक यूनिक रूलर बताया गया है हिस्ट्री में। क्यों बताया गया है सोचो जरा दो मिनट, ठीक है, और सोचते रहना कब तक, जब तक आप ये सारे वीडियोस नहीं देख लोगे। क्यों? क्योंकि इस वीडियो लेक्चर में हम Ashoka के बारे में पढ़ेंगे, उन्हें यूनिक रूलर क्यों कहा गया है और कलिंग वॉर से क्या उनकी लाइफ में चेंज आया, कलिंग वॉर क्या थी, ये सारी चीजें भी मैं आपको बताऊंगा। फिर क्या है, what was Ashoka's Dhamma, ठीक है, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। अब Ashoka को आप यूनिक रूलर कह रहे हो ना, तो उन्हें यूनिक रूलर बनाने में Ashoka के धम्मा का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। Ashoka का धम्मा क्या है यह भी आपको जानने को मिलेगा इस वीडियो लेक्चर में, ठीक है। तो स्पेसिफिकली ये पूरी थीम होने वाली, ये सारे टॉपिक्स होने वाले हैं, और लास्ट में एनसीईआरटी सॉल्यूशंस, ठीक है। तो जो क्वेश्चन है आपकी बुक में उन क्वेश्चंस के आंसर भी आपको यहां पर मिल जाएंगे। आशा करता हूं यहां तक चीजें समझ में आई है, ठीक है, चैप्टर की थीम कनेक्ट कर पाए हो। मजेदार चैप्टर होने वाला है, सब्सिक्वेंटली एक एक वीडियो करके हम क्या करते जाएंगे, पूरे चैप्टर को अनफोल्ड करते जाएंगे। Magnet brains पर आपको इसी तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं। जी हाँ, अभी सिक्स्थ में हो ना, तो आपके जूनियर्स को भी बताना और आपके सीनियर्स को भी बताना कि आप ये सारे video lectures free of cost Magnet Brains पर देख सकते हैं, अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं घर बैठे। ठीक, तो किसी प्रकार के डाउट हैं feel free to ask in comment section. मिलते हैं Next Video में, till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे a very big kingdom is equal to an empire. Mathematical हो गया ये, इसे समझेंगे क्या चीज है। पिछले वीडियो में मैंने आपको एक बेसिक इंट्रोडक्शन बताया था, ये समझाया था कि चैप्टर की थीम क्या है। अब हम सारे टॉपिक्स को समझते जाएंगे। तो हमारा पहला टॉपिक हमारे पास में ये रहा। देखो किंगडम जो है, आपने क्या देखा था महाजनपद वाले टाइम पीरियड में देखा था कि किंगडम, किंग्स, ठीक है, और अर्ली रिपब्लिक बन रहे थे। तो उसी में क्या होता है, जब किंगडम और ज्यादा बड़ी होते चले जाती है तो वो एम्पायर बन जाती है। ठीक है, सिंपल सी चीज है। क्या है किंगडम, क्या है एम्पायर? तो जो किंगडम अपने साइज में एक्सपेंड कर लेती है, अब साइज में एक्सपेंड करना मतलब क्या है कि उसका पॉलिटिकल स्ट्रक्चर बढ़ते चले जाता है, उसका जो एरिया ऑफ कंट्रोल है, ठीक है, वो बढ़ते चले जाता है, तो वो किंगडम एम्पायर कहलाने लगती है। अब चैप्टर से रिलेट करो, Ashoka the emperor who gave up the war. तो दिखती बात है कि Ashoka के टाइम पीरियड में किंगडम नहीं रही होगी, एक बड़ा एम्पायर बन गया होगा। वो आप जानोगे कैसे बना था, ठीक। तो अब थोड़े से कुछ टॉपिक्स हैं वो कनेक्ट करते हैं पहले हम। जैसे आपका टॉपिक कैसे स्टार्ट हो रहा है, वो स्टार्ट हो रहा है इस डिबेट के साथ में या फिर इस स्टोरी के साथ में। किस स्टोरी के साथ में? तो मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था क्या कि रोशन की क्या कहानी थी कि रोशन को नोट मिलता है तो दस रुपए के नोट पे वो क्या देखती है कि ये शेर जैसा कुछ बना हुआ है, ये क्या चीज है, ठीक है। तो ये है लॉयन कैपिटल। तो आप देखेंगे लॉयन कैपिटल किसने बनाया है, ये Ashoka ने बनवाया था। कहां बनवाया था? तो ये आपको मैं पिछले चैप्टर में भी बता चुका हूं, थोड़ा सा कहानी को जोड़ना। पिछले चैप्टर में आपने क्या देखा था कि सारनाथ जाते हैं बच्चे घूमने स्कूल से। अब सारनाथ जाते हैं तो सारनाथ में क्या है, सारनाथ में जो स्तूपा है, फोटो दिखाया था मैंने आपको, ठीक है। तो सारनाथ के स्तूपा पे आपको क्या देखने को मिलेगा, वहां पर एक पिलर पे, ठीक है, वहां पर एक पिलर पे इस तरह से क्या है, एक पत्थर पे क्या बना हुआ है, ये Ashoka, अशोक का लॉयन कैपिटल बना हुआ है, ठीक है। अशोक जो थे तो उनके टाइम पीरियड में लॉयन कैपिटल बनवाया गया था। ये लॉयन कैपिटल जो है आज हमारा नेशनल एम्बलम है, ठीक। तो ये क्या है, इसको समझो जरा। इसका थोड़ा सा जो कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हैं, मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज बताता हूं, ठीक, कि जैसे हमारे जो नेशनल सिंबल्स हैं जितने भी, फ्लैग हो गया, नेशनल फ्लैग हो गया, नेशनल सॉन्ग हो गया, नेशनल एम्बलम हो गया, तो इन सारी चीजों को आपको थोड़ा सा नॉलेज रहना चाहिए कि कैसे क्या चीजें होती है। तो अगर आप देखेंगे आपको नोट पे कितना दिखता है, आपको नोट पे सिर्फ इतना दिखता है, आप देखेंगे तो नीचे जो फ्लावर बेल बना हुआ है, लोटस के फॉर्म में जो बना हुआ है ऐसा, वो नहीं है, ठीक है, ये है और नीचे सत्यमेव जयते लिखा रहता है। तो सत्यमेव जयते कहां से लिया गया है ये मैंने आपको पहले बता चुका हूं, ठीक है, पिछले चैप्टर में पढ़ चुके हैं किस उपनिषद से लिया है। अब ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन आया है पहले कभी कॉम्पिटिटिव्स में। तो हाँ, हम बात यहां पे कर रहे थे कि आप इसे देखोगे तो यहां पे चार लॉयन है। अब बोलोगे सर तीन ही दिख रहे हैं, तो जिस तरफ से देखोगे उस तरफ से तीन ही दिखेगा ना। अगर एंगल ऐसा होगा हमारा तो अब हमें एक दो तीन दिखेगा, तो वो चार लॉयन है, ठीक है, चार लॉयन है। उसके ऊपर जैसे अगर आप देखोगे तो जो प्लेटफॉर्म बना है यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा, एक धम्म धर्म चक्र या फिर धम्म चक्र जो देखने को मिलेगा, ठीक। ये हमारे नेशनल फ्लैग में भी है 24, जिसमें स्पोक्स हैं, व्हील जो दिख रहा है आपको, उसका अलग मैसेज होता है। फिर आपको एक बुल दिखेगा और एक हॉर्स दिखेगा, एक एलिफेंट दिखेगा। तो इस तरह से क्या है, आ, कुछ एनिमल्स भी देखने को मिल जाएंगे आपको, ठीक। ये जो है तो जैसे चार लॉयन है, चारों लॉयन क्या सिंबलाइज करते पता है, इसको ऐसे ध्यान रख सकते हो आप, पीपीसीसी। पीपीसीसी क्या है, तो पावर, प्राइड, करेज, कॉन्फिडेंस, ये चार वैल्यूज जो है वो सिंबलाइज की जाती है इन चार लॉयन के द्वारा। और भी बहुत सारी चीजें हैं, इसे पढ़ना समझना, जो कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हैं आप लोगों के लिए स्पेशली बता रहा हूं मैं, ठीक है। चलो तो वापस आते हैं हमारे टॉपिक पे। तो सारनाथ में आपको क्या देखने को मिलता है, सारनाथ में आपको ये अशोक एम्बलम देखने को मिलता है। अब ये अशोक सॉरी लॉयन कैपिटल देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये क्या है अगर आप देखेंगे तो हमारा नेशनल एम्बलम है आज के समय में, ठीक है। अब इसकी सिग्निफिकेंस जुड़ी हुई है कहां से, अशोक के टाइम पीरियड से, मौर्यन एम्पायर से जुड़ी हुई है, ठीक है। तो no doubt Ashoka was one of the greatest rulers known to history, ठीक है। Ashoka जो थे, तो the great Ashok क्यों कहा जाता है पता है, क्योंकि उन्होंने काम ऐसे किए हैं। जब आप देख रहे हैं छोटे छोटे एम्पायर हुआ करते थे, छोटे छोटे रूलर्स हुआ करते थे, उस समय पे छोटी छोटी किंगडम्स हुआ करती थी, जनपद से महाजनपद में आए थे। अब वो छोटी छोटी किंगडम से उन्होंने एक बड़ा सा एम्पायर खड़ा किया, ठीक है। तो उस चीज के लिए क्रेडिट जाता है उन्हें, क्लियर है। On his instructions inscriptions were inscribed on pillars as well as on rock surfaces, ठीक है। अब एक चीज और समझो, यहां पे देखो क्या होता है, हिस्ट्री क्या थी वो हमें कितनी पता चली जितना आज हमारे पास रिसोर्सेज है। समझना, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं मैं आपको कि हिस्ट्री क्या रही होगी वो हमें कितनी पता चली जितने हमारे पास रिसोर्सेज आज है, मतलब जितनी बुक्स बची मिल गई, जितने हमें रिमेन्स बचे मिल गए। अब इंडस वैली सिविलाइजेशन में हो सकता है और भी कुछ हो, लेकिन हमें जितना मिला हमने उतनी ही हिस्ट्री समझ पाए हैं, ठीक है। वो हंड्रेड परसेंट नहीं है, ये ध्यान रखना हमेशा हर चीज को। क्या था सच वो हम कभी नहीं जान पाएंगे क्योंकि हम प्रिज्यूम करके चलते हैं चीजें जो हमें रिमेन्स मिलते हैं। अब जो बुक्स मिली हैं तो बुक तो मैं आज कुछ लिख दूंगा किताब में कि मेरे आठ हाथ हुआ करते थे, ठीक है, आज से सौ साल बाद जो पढ़ेगा तो उसको तो ये लगेगा कि आठ हाथ हुआ करे होंगे, ठीक है। तो उस सेंस में क्या है कि हिस्ट्री हमें जो रिकॉर्ड्स मिलता है हम उससे सीखते हैं। अब अशोक के टाइम पीरियड आते आते क्या होता है कि हमें रिकॉर्ड्स ज्यादा मिलने लगे। क्यों ज्यादा मिलने लगे वो भी बताता हूं मैं आपको। तो क्या होता था, on the instruction of Ashoka, ठीक है, अशोक के ही इंस्ट्रक्शन पे क्या होता था, inscriptions were inscribed on pillars as well as on rock surfaces. अब आपको इंस्क्रिप्शंस देखने को मिलेंगे, ठीक है, मतलब एक पत्थर का एक टुकड़ा होगा, एक स्लैब होगी, ठीक है, उस स्लैब के ऊपर आपको लिखा हुआ मिलेगा। अब सोचो जरा, दिमाग लगाओ, पत्थर के ऊपर क्यों लिखवाया सर, पेपर नहीं थे क्या? पेपर नहीं थे, और साथ ही साथ उन्होंने यह सोचा कि पत्थर पे लिखवाएँगे तो ये लॉन्ग टाइम तक सर्वाइव कर जाएगा, और क्योंकि सर्वाइव करा है, आज भी हमें हिस्ट्री कहाँ से पता चलती है मौर्यन एम्पायर के बारे में, तो इंस्क्रिप्शन से। तो ये एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा था उस टाइम पीरियड में, जहाँ से हिस्ट्री के रिकॉर्ड्स हमें ज्यादा मिलना चालू होते हैं, ठीक है। उन्होंने इंस्क्रिप्शन मतलब पिलर्स पे लिखवाया, ठीक, पिलर्स के बाद में रॉक सरफेस पे लिखाया, तो इंस्क्रिप्शन मिलते हैं हमें। ध्यान रहेगा इंस्क्रिप्शंस क्या होते हैं, समझ में आ गया, क्लियर है। तो ये सारी कहानी आपने देखी। अब अगर आप देखोगे ना तो हम इस किंगडम को मतलब कैसे किंगडम से एम्पायर बना वो समझेंगे, ये मैंने आपको बता दिया। देखो रिलेटिविटी रहती है, रिलेटिविटी क्या रहती है उस चीज को समझना। अब मैं आपसे पूछूँगा कौन सा छोटा है कौन सा बड़ा है, तो आप क्या बोलोगे कि सर ये वाली लाइन छोटी है और ये वाली लाइन बड़ी है, ठीक है, आपने सही बोला। अब अगर मैं क्या बोलूँगा कि कौन सी लाइन छोटी है कौन सी लाइन बड़ी है, तो आप क्या बोल दोगे इसको हटा देता हूँ, तो आप क्या बोलोगे कि ये वाली लाइन छोटी है सर। तो अभी तो थोड़ी देर पहले आपने बोला था कि ये वाली लाइन बड़ी है, ठीक है। तो छोटा और बड़ा ये सब रिलेटिविटी है। तो वैसे ही क्या देखोगे कि जना जनपदा से बड़ी थी महाजनपदा, लेकिन उन महाजनपदा से भी जब बड़े बड़े एम्पायर बनने लगे, मतलब बड़ी बड़ी किंगडम्स और फ्लरिश होने लगी, तो महाजनपद से बड़े बड़े एम्पायर बने, ठीक है। और वैसा ही एक एम्पायर था मौर्यन एम्पायर, ठीक। अब मौर्यन एम्पायर की कहानी सुनो। मौर्यन एम्पायर की कहानी सुनने से पहले थोड़ा कनेक्ट कर लें हम चीजों को। कनेक्ट करते देखो 321 में मौर्यन एम्पायर को स्टैब्लिश किया गया। मौर्यन एम्पायर चलेगा 185। इसमें आपको यह जरूर बताना किस किस टाइम पीरियड की बात करो, तो हम बीसी की बात कर रहे हैं, बीसीई की, बिफोर कॉमन एरा की, मतलब जीरो से पहले की बात कर रहे हो आप, ठीक है, जीरो से पहले की बात कर रहे हो, ये भी बीसीई हो गया, आप जीरो से पहले की बात कर रहे हो, ठीक है। तो ये टाइम पीरियड रहा। अब ये टाइम पीरियड में भी क्या होता है कि तीन प्रोमिनेंट रूलर जो रहे, तीन प्रोमिनेंट रूलर जिसके टाइम पीरियड में मौर्यन एम्पायर एम्पायर बना, ठीक है, एक छोटी सी किंगडम थी। चंद्रगुप्त मौर्य जो थे, तो चंद्रगुप्त मौर्य ने क्या करा, फाउंडेशन रखी थी। अब फाउंडेशन कहां किसके ऊपर रख दी, ठीक है, तो कहां किसके ऊपर रखी, उसको कहानी को कनेक्ट करो थोड़ा सा, हम जो प्रीवियस क्लास में पढ़ के आए हैं। मैंने आपको क्या बताया कि मगध जो महाजनपद था, मगध महाजनपद में क्या हुआ, तो आप देखेंगे हरियंका डायनेस्टी से स्टैब्लिश हुआ वो, फिर उसके बाद में धीरे धीरे और डायनेस्टी आती चली गई, और लास्ट डायनेस्टी जो रही थी मौर्यन एम्पायर से पहले तो नंदा डायनेस्टी थी, ठीक है। महापद्म नंदा जो थे, तो महापद्म नंदा क्या थे, वो बड़े रंगीले इंसान थे। रंगीले इंसान कैसे थे, तो उनको मतलब जो किंगडम उन्होंने बना ली थी, जो महाजनपद उन्होंने मगध का जो नंदा डायनेस्टी थी, डायनेस्टी क्या होता है सवाल ये आया होगा आपके मन में, अभी समझाऊँगा, ठीक है। तो जो नंदा डायनेस्टी थी, मतलब महापद्म नंदा के बाद में जो उनके रूलर्स वगैरह ये सब, आ, मतलब उनके जो पूर्वज थे जिन्होंने वो पूरा किंगडम बनाया था, वो उनसे सही तरह से चल नहीं पाया, ठीक है। उन, उनकी चाणक्य जो है, चाणक्य मतलब कौन है यहाँ पे ध्यान रखना, ठीक है। हिस्ट्री जब पढ़ते हो इंडियन हिस्ट्री, तो मैंने आपको बताया था एक बार प्रीवियस लेक्चर्स में कि हिस्ट्री जो है इंडियन हिस्ट्री, इंडियन हिस्ट्री को पढ़ने से पहले आपको कुछ कैरेक्टर्स को पढ़ना होगा। जैसे होता है ना कि आ, कोई मूवी रिलीज होने वाली है, तो मूवी रिलीज होने से पहले वो कैरेक्टर्स का एक एक इंट्रो देते हैं छोटा। तो वैसे ही क्या है कि जब आप इंडियन हिस्ट्री पढ़ते हो तो मैंने आपको बताया है कि आप आ, सिद्धार्थ गौतमा, ठीक है, बुद्धा के बारे में पढ़ो, ठीक, महावीर के बारे में पढ़ो, महावीर के बारे में पढ़ो, आप पढ़ो किसके बारे में, चाणक्य के बारे में पढ़ो, ठीक है, आप अशोक के बारे में पढ़ो। तो ये कुछ कुछ गिने चुने कैरेक्टर्स अगर आप पढ़ लोगे तो जैसे शिवाजी के बारे में पढ़ो, ठीक है, तो ये कुछ कैरेक्टर्स अगर आप पूरी इंडियन हिस्ट्री को पढ़ना चाहते हो, समझना चाहते हो, तो पहले इन कैरेक्टर्स को पढ़ लो, समझ लो, फिर आपको कनेक्ट करने में बहुत आसानी होगी। तो ऐसे चाणक्य का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है इंडियन हिस्ट्री में, ठीक है, मौर्यन एम्पायर के एस्टैब्लिशमेंट में उनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। तो मैं आपको चीजें कनेक्ट करवा रहा हूं कि नंदा डायनेस्टी जो है, नंदा डायनेस्टी की डिक्लाइन में, डिक्लाइन कह लो या फिर नंदा डायनेस्टी का काम तमाम करने में चाणक्य का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। उन्होंने क्या किया, चंद्रगुप्त मौर्य को एम्परर बनाया है, मतलब उन्होंने तैयार किया कि हाँ इस इंसान के अंदर क्वालिटी और मैं इसे मगध का साम्राज्य दिलवा के रहूंगा, ठीक है। तो उस तरह से चाणक्य ने with the support of Chanakya, Kautilya या फिर विष्णुगुप्त, ठीक है, इन्हें चाणक्य भी कहा गया, कहीं कहीं बुक्स में इनका नाम कौटिल्य भी है, कहीं कहीं विष्णुगुप्त भी है। तो इन्होंने क्या किया, चंद्रगुप्त मौर्य जो एक ग्वाला थे उनकी मदद करी, उनकी मदद करके उन्हें क्या किया, एम्पायर जो मगध कह सकते हैं मगध का महाजन पद था उसके ऊपर अपना साम्राज्य जमाने का मौका दिया। और फिर बाद में मगध का साम्राज्य क्या बनेगा, वो जाके एक बड़ा सा मौर्यन एम्पायर बनने वाला है, फाउंडेशन बनेगी वहां से, ठीक है। And he was the grandfather of Ashoka, ये ध्यान रखेगा। तो मतलब चंद्रगुप्त मौर्य के बाद में उनके बेटे आए बिंदुसार, बिंदुसार के बाद में अशोक। तो ये जो एक पीढ़ी रही, एक दो तीन, ठीक है, ये जो तीन जनरेशन रही, इस तीन जनरेशन के टाइम पीरियड में मौर्यन एम्पायर जो एक महाजन पद से, मगध महाजन पद से एक बड़ा सा मौर्यन एम्पायर बना। अब सुनो मेरी बात, अभी सबसे ज्यादा डाउट यहां पे कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे। बिंदुसार कहा मैंने, ठीक है, बिंदुसार कहा, और हमने प्रीवियस चैप्टर में क्या पढ़ के आए हैं कि जब मगध महाजनपद बना था तो पहली बार उसे महाजनपद बनाने में हरियंका डायनेस्टी जो थी, तो हरियंका डायनेस्टी के जो दो रूलर्स के बारे में आपने पढ़ा, खतरनाक जो थे, जो वज्जी वज्जी पे हमला करते थे, कौन थे वो? वो अगर आप देखोगे तो वो बिंबिसार है, ठीक है, बिंबिसार और बिंदुसार, डिफरेंस समझ में आ गया ना। बिंबिसार, बिंबिसार के बाद में अजातशत्रु, और हम यहां पे दूसरी चीज पढ़ रहे हैं, यहां पे चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य के बेटे कौन? बिंदुसार, और बिंदुसार के बेटे कौन है? अशोक, ठीक है। तो ये जो लीनिएज रहेगी, ये लीनिएज इंपॉर्टेंट रहने वाली है। क्लियर हुआ ये? ठीक, चलो अब देखो, मैंने आपसे भी कहा कि आपको हिस्ट्री के सोर्सेस बढ़ गए आपके पास में इस टाइम पीरियड तक आते आते। तो हिस्ट्री के सोर्सेस क्या हो गए आपके पास? एक तो आपको ये इंस्क्रिप्शंस मिल रहे हैं जिनसे आपको क्या पता चल रहा है, जिनसे आपको ये पता चल रहा है कि हाँ हिस्ट्री क्या रही होगी। दूसरी चीज है बुक्स भी मिलना स्टार्ट होती है। तो एक प्रोमिनेंट बुक जो मौर्यन एम्पायर के बारे में हमें बताती है वो है कौटिल्य की अर्थशास्त्र, ठीक है। अब अर्थशास्त्र सुनते से बहुत सारे लोग सोचते होंगे कि ये इकोनॉमी से रिलेटेड बुक होगी, क्योंकि अर्थशास्त्र तो इकोनॉमी ही होता है ना सर। लेकिन एक चीज बता दूं मैं कि ये पॉलिटी भी समझाती है हमें, ठीक है। अर्थशास्त्र जो है तो वो एक ऐसी किताब है जो आपको मौर्यन एम्पायर की पॉलिटी के बारे में बताती है। जो लोग कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हैं सुन लो, ठीक है, इसमें कंफ्यूज हो जाते बच्चे, ट्विस्ट हो जाते क्वेश्चन। अर्थशास्त्र जो है सिर्फ इकोनॉमिक बुक नहीं है वो, ठीक है, वो आपको पॉलिटी समझाती है, वहां की सोसाइटी समझाती है, मौर्यन एम्पायर में किस तरह का सिस्टम चलता था। क्लियर हुआ ये? ठीक, तो मौर्यन एम्पायर में ये तीन इंपॉर्टेंट नाम है। अब ऐसा नहीं कि इन तीनों के बाद में मौर्यन एम्पायर खत्म हो गया। मैंने क्या बताया आपको, थ्री टू वन बीसी, ठीक है, three two one before common era, before Christ से 185 तक चली ये चीजें।
ठीक, जैसे आ, क्या कहते हैं मैथ्स में वो होता है ना नंबर स्केल, तो इधर जीरो जीरो से ये माइनस वाली चीज है, तो इस कारण से कम होता जा रहा है ये। ठीक, 185 बीसी तक चीजें चलती है ऐसी। उसके बाद में क्या होता है, पुष्यमित्र शुंगा जो है, तो पुष्यमित्र शुंगा किसको, बृहद्रथ जो है, तो उन्हें हरा देते हैं। उसके बाद में मौर्यन एम्पायर वहां खत्म होता है। क्लियर, अभी आप आगे पढ़ोगे और तो हाँ ये हो गया चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में, कौटिल्य के बारे में, अर्थशास्त्र के बारे में मैंने आपको बता दिया है। क्लियर है, आगे और देखते हैं कहानी क्या है। अब ये देखो मौर्यन एम्पायर की अगर आप एक्सटेंट देखोगे तो मौर्यन एम्पायर की एक्सटेंट आज के इंडिया से भी ज्यादा है। ठीक है, आज का जो इंडिया का पॉलिटिकल मैप है उससे भी बाहर हमने पूरा अफगानिस्तान, पाकिस्तान सब कुछ कवर करके रखा था मौर्यन एम्पायर के टाइम पीरियड में। अशोक के टाइम पीरियड पे पीक पे था मौर्यन एम्पायर। ठीक है, क्लियर हुआ। अब आगे देखते हैं। आ, हाँ, तो अब मौर्यन एम्पायर जो था, तो there were several cities in the empire. अब दिखती बात है कि आप एक छोटा किंगडम नहीं रह गया है, एक बहुत बड़ा एम्पायर बना है, तो अब आपको पावर डिसेंट्रलाइज करना पड़ेगी। तो मौर्यन एम्पायर में जैसे जो कैपिटल थी पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र मैंने आपको बताया था मगध की कैपिटल धीरे से रायगढ़ से कहां शिफ्ट हो गई थी, पाटलिपुत्र। ठीक है, राजगीर जो था तो राजगीर से कहां शिफ्ट हो गई थी, पाटलिपुत्र। और पाटलिपुत्र के बाद में फिर क्या होता, अब जब एम्पायर बड़ा हुआ तो उन्हें और भी सिटीज लगेगी, तो और भी सिटीज इमर्ज होके आई। कौन कौन सी, तो जैसे पाटलिपुत्र के अलावा तक्षशिला और उज्जैन भी दो इंपॉर्टेंट सिटी थी। तक्षशिला उज्जैन देखोगे, ये रही तक्षशिला उज्जैन, तो यहां पे आप देखो ये तक्षशिला, ठीक है, यहां पे अगर आप देखोगे तो ये उज्जैन, उज्जैन मध्य प्रदेश में अवंती के नाम से भी जानी जाती थी तब। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट कैपिटल सिटीज और नई नई कैपिटल सिटीज भी आई। नई नई कैपिटल सिटीज से एडमिनिस्ट्रेशन में आसानी हुई। कैसे क्या, वो आप अभी Next Video में पढ़ोगे, कैसे रूल करते थे एम्पायर, रूलिंग the empire वाला जो टॉपिक है उसमें आपको जानने को मिलेगी चीजें। क्लियर है। तो Takshashila was gateway to the north west including central India. अब तक्षशिला के सिग्निफिकेंस अगर आप देखोगे तो it was gateway to the north west. ठीक है, पीछे जाना है अगर आपको पूरा नॉर्थ वेस्ट में, नॉर्थ वेस्ट के लिए, सेंट्रल इंडिया के लिए इधर पूरा रास्ता जो है तो वो कहां से जाता था, वो पूरा रास्ता होते हुए जाता था तक्षशिला से। वहीं पे अगर आप देखते हो किस चीज को, उज्जैन को, तो Ujjain lay on the route from north to south India. North to south India मतलब क्या है कि अब अगर आपको नॉर्थ से साउथ में जाना है, ठीक है, एम्पायर तो पूरा फैला हुआ है ना ये, तो नॉर्थ से अगर साउथ में जाना तो यहां पे उज्जैन, उज्जैन ये एक तरह से बीच में सेंटर पॉइंट हो गया था। ठीक, तो ये इंपॉर्टेंट सिटीज थी। इन इंपॉर्टेंट सिटीज के अलावा और क्या था कि मर्चेंट्स, ऑफिसर और क्राफ्ट पर्सन जो थे तो they probably lived in these cities. ठीक है, तो अधिकतर क्या होता था, शहरों में मर्चेंट रहेंगे, क्राफ्ट पर्सन रहेंगे। क्राफ्ट पर्सन के साथ साथ में क्या रहता है कि आप जैसे आर्टिस्ट वगैरह देखोगे जो आ, आ, किसी कला के लिए जाने जाते हैं तो अधिकतर वो लोग सिटीज में रहते थे क्योंकि वहां से वो अपना ट्रेड कैरी आउट कर सकते थे। ठीक है, तो अब इसको आपको एक चीज ये भी समझ में आएगी कि हाँ इस समय इकोनॉमी भी कहीं ना कहीं डेवलप्ड थी। ठीक, और अगली चीज ये समझ लो कि बाकी जो मेजोरिटी सेक्शन था तो वो कंट्री साइड में जो रहता था, कंट्री साइड में जो लोग रहते थे तो वो एम्पायर जो था उन्हें गवर्न करता था, बाकी लोग अपने हिसाब से रहते थे। तो ये बड़ा सा एम्पायर बनाया। ठीक, अब डायनेस्टी का जैसे मैंने आपको बताया था, डायनेस्टी समझाता हूं क्या है। तो डायनेस्टी क्या होती है, when members of same family become rulers one after another, the family is often called a dynasty. मतलब एक ही फैमिली के जब एक के बाद में एक पिताजी, पिताजी के बाद में बेटा, बेटे के बाद में उसका बेटा, ठीक है, इस तरह से जब एक लीनिएज चलती आती है, एक जीनोलॉजी जब ऐसे चलती आती है, एक ही साम्राज्य पे जब वो रूल करते हैं तो वो डायनेस्टी कहलाती है। जैसे आप देख रहे हो मौर्यन डायनेस्टी पढ़ेंगे हम, ठीक है, तो मौर्यन डायनेस्टी में आप चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त मौर्य से, चंद्रगुप्त मौर्य के बाद में बिंदुसार, बिंदुसार के बाद Ashoka, तो इस तरह से आप एक बड़ी सी लीनिएज पढ़ते जाओगे, ठीक है। वैसे आप मुगल डायनेस्टी देखते हो तो अलग अलग डायनेस्टी, गुप्ता डायनेस्टी देखते हो, एक के बाद एक जो रूलर आते जाते हैं एक ही फैमिली के, तो वो डायनेस्टी होता है, ठीक। The Mauryas were a dynasty with three important ruler. तीन इंपॉर्टेंट रूलर कौन कौन थे मैंने बता चुका हूं, Chandragupta Maurya, his son Bindusara and Bindusara son Ashoka. Clear हुआ? चलो आगे देखो, ये चीज देखना, ये मैप जो देखोगे आप इंपॉर्टेंट। तो मैंने जैसे आपको स्टार्टिंग में क्या बताया कि मौर्यन एम्पायर के बारे में हिस्ट्री हमें कहां से भी पता चलती है, इंस्क्रिप्शन से। तो the places where inscriptions of Ashoka have been found are marked with red dot, ठीक है। तो ये जो रेड डॉट दिख रहे हैं ना आपको, ये रेड डॉट क्या बताते हैं, ये बताते हैं कि इन जगह पे आपको इंस्क्रिप्शंस मिले हैं। जैसे अगर आप देखेंगे सारनाथ पे भी मिल रहा है आपको, ठीक है, इलाहाबाद पे, सांची पे, तो इस तरह से क्या है अलग अलग जो इंस्क्रिप्शंस दिखते हैं आपको, ठीक है, कहां कहां से मतलब हमें सोर्सेज मिले जिससे हमने हिस्ट्री जानी, तो वो आपको इस मैप पर देखने को मिल जाएगा। तो साउथ इंडिया से लगा के आप देखोगे दूसरे देशों तक, पाकिस्तान अफगानिस्तान तक पहुंच गए। और तो और ये इंस्क्रिप्शंस आपको इधर साउथ वेस्ट में भी देखने को मिलेंगे, म्यांमार वगैरह, यहां पे भी मौर्यन इंस्क्रिप्शंस के सोर्सेज मिले, रिमेन्स मिले हैं, ठीक। चलो, तो आशा करता हूं आपको यहां तक ये चीजें समझ में आई है, पूरी तरह से क्लियर हो गई होगी कि कैसे एक बड़ी सी किंगडम जो है वो एम्पायर बनती है, ठीक। अब यहां पे एक पॉइंट और है जो आपकी बुक में बॉक्स में दिया है, इसे सीख लो, समझ लो, क्यों? क्योंकि आंसर लिखने में आपकी मदद कर देगा। तो how were empires different from kingdom, तो यहां पे लिख सकते हो कि एम्पायर जब बड़े होते थे सर, ठीक है, तो अब बड़ा एम्पायर तो वहां पर रिसोर्सेज ज्यादा लगेंगे, तो empires needed more resources than than kings, ठीक है। तो एम्पायर्स में आप जैसे जो एम्परर होंगे, ठीक है, तो emperors would need more resources than kings because empires are large than kingdoms. दिखती बात है, Ashoka को एम्परर क्यों कह रहे हो? क्योंकि वो एक एम्पायर को रूल कर रहे हैं, ठीक है। एक सम्राट क्यों कह रहे हो उन्हें आप, ठीक है, सम्राट इसलिए कह रहे हो क्योंकि एक पूरे के पूरे साम्राज्य को रूल कर रहे हैं वो, ठीक। और उसी तरह से किंग कौन होते हैं? किंग थोड़ा छोटे लेवल पर रहेंगे क्योंकि छोटी छोटी किंगडम को रूल कर रहे हैं वो, ठीक है। तो and needed to be protected by big army. अब जब बड़ा एम्पायर है तो आपको बड़ी आर्मी भी चाहिए रहेगी ताकि आप उसे अच्छी तरह से प्रोटेक्ट कर सको। Clear? So also they need a large number of officials who collect taxes. अब आर्मी रखना है तो आर्मी को सैलरी देना पड़ेगी, सैलरी चाहिए तो आपको कहीं ना कहीं से पैसा लेना भी पड़ेगा, और पैसा लेना है तो कहां से आएगा वो? टैक्स से। तो टैक्स कलेक्ट करने के लिए आपको क्या लगेंगे? बहुत सारे ऑफिशियल्स भी लगेंगे। तो इन शॉर्ट अगर कहा जाए तो एक एम्पायर बड़ा किंगडम होता है, बड़ा किंगडम होता है, वहां पे मैनेजमेंट बड़े लेवल पे होता है, बड़े रिसोर्सेज चाहिए रहते हैं, बड़ी आर्मी मेंटेन करना पड़ती है, तो बहुत सारे लोग इस पूरे के पूरे सिस्टम को चलाने में जुटे हुए रहते हैं। ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। Clear? So this was all about this topic, a very big kingdom is equal to an empire. Topic हमारा कंप्लीट होता है। इंपॉर्टेंट टॉपिक था, आशा करता हूं सारी चीजें आपको समझ में आई हैं। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. Magnet Brains पर इसी तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमैटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। जी हाँ, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए magnet brains के बारे में। मिलते हैं Next Video में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ruling the empire. Ruling the empire. पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था कि किंगडम से किस तरह से एम्पायर बनते हैं, वो हम आपको बता चुके हैं, समझा चुके हैं। अब हम ये देखेंगे जब एम्पायर बन गया, कौन सा एम्पायर? मौर्यन एम्पायर। एक बड़ा kingdom is equal to empire. Mauryan empire जो बना ना, तो क्या होता है, देखो आप एक पॉइंट पे पहुंच जाओगे, वो पहुंचना आसान हो जाता है कभी-कभी, लेकिन उस पॉइंट पे पहुंचने के बाद चीजों को चलाए रखना ये डिफिकल्ट होता है। ठीक है, आप क्लास में टॉपर बन गए एक बार, बहुत बढ़िया, लेकिन वो कंसिस्टेंसी जो चाहिए रहेगी कि आप बार बार टॉपर बनो, ठीक है, हर बार हर एग्जाम में अच्छा परफॉर्म करो, उसके लिए आपको हर बार मेहनत करना पड़ेगी। आए ना समझ में? तो वैसे ही क्या होता है कि एम्पायर बन गया, मौर्यन एम्पायर जो है, तो एक छोटे महाजन पद से, ठीक है, मगध से वो बड़ा सा एम्पायर मौर्यन एम्पायर बन गया। ठीक, अब उस एम्पायर को चलाना, रूल करना उतना ही सिग्निफिकेंट था जितना सिग्निफिकेंट ये एम्पायर बनना था। क्लियर हुआ ये? ठीक है, तो कैसे रूल किया जाता था, सवाल ये आता है। अब देखते हैं हम कैसे रूल किया जाता था। The area around Pataliputra was under the direct control of the emperor. ठीक है, जो एम्परर थे मौर्यन एम्पायर में कौन कौन एम्परर आए थे, जिससे अगर आप देखोगे चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, बिंदुसार के बाद में Ashoka. तो ये जो पाटलिपुत्र वाला एरिया है, पाटलिपुत्र कहां पे, तो आपको ध्यान होगा मैंने बताया था कि मगध जो है, मगध जो महाजन पद था तो उसी में कैपिटल पाटलिपुत्र को बना दिया गया था, और बाद में जब एक्सपैंड होता है मौर्यन एम्पायर तब भी पाटलिपुत्र ही कैपिटल रहता है। तो ये मेन सेंटर हो गया। ये जो मेन सेंटर है it was direct under the control of emperor. ठीक है, एम्परर खुद इसे कंट्रोल करते थे। मौर्यन एम्परर जितने भी आते चले गए सभी ने पाटलिपुत्र से ही रूल किया। क्लियर हुआ यहां तक? फिर आगे देखो, अब रूल कैसे करते थे, क्या रूल करते थे, मतलब कुछ करते तो होंगे ना, किस तरह से वो अपने पूरे के पूरे एम्पायर को गवर्न करते थे, रूल करते थे। तो they used to collect tax. ठीक है, टैक्स कलेक्शन एक एक चीज होती थी वहां पे, तो ट्रेडर्स, फार्मर्स, इन सभी लोगों से क्या किया जाता था, टैक्स कलेक्ट किया जाता था। दूसरा, punishing those who disobeyed the rulers order. अब क्या है, चीजों को सही सिस्टमेटिक तरीके से चलाने के लिए रूलर्स ऑर्डर भी देते थे कि आपको ये करना है, ये नहीं करना है, और जो लोग डिसओबे करते थे रूलर्स के ऑर्डर को उन्हें पनिश किया जाता था। तो आप देखोगे एक पूरा का पूरा जुडिशियल सिस्टम भी होता होगा कि इसने गलती की, इसे पनिशमेंट दी जाए। ठीक है, डिस्ट्रीब्यूटिंग सैलरीज। अब क्या होता है कि राजा को जब टैक्स कलेक्ट करना है, ठीक है, लोगों को पनिशमेंट देना है, न्याय देना है, सारी चीजें, तो ये राजा अकेले तो कर नहीं पाएंगे ना, राजा को लोगों की जरूरत होगी। राजा को क्या चाहिए रहेगा, एक ग्रुप चाहिए रहेगा।
अब राजा को जो ग्रुप चाहिए रहता है तो उस ग्रुप के अंदर जितने भी लोग काम करेंगे तो सब फ्री में तो नहीं करेंगे ना, वहां पे आपको उनको सैलरीज देना होगी। तो डिस्ट्रीब्यूटिंग सैलरीज एक पॉइंट ये रहेगा इंपॉर्टेंट, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूटिंग सैलरीज के बाद में क्या है, Spies kept a watch on the officials. अब क्या होता था कि ये जो ऑफिशियल्स हैं जिन्हें सैलरी दी जा रही है, जिनसे टैक्स कलेक्ट करवाया जा रहा, जो राजा के पूरे एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम में उसका साथ दे रहे हैं, सारी चीजों को चलाने में साथ दे रहे हैं, वो ऐसा भी हो सकता था कि वो क्या कर जाए, वो राजा को धोखा दे जाए, तो उन लोगों के ऊपर भी नजर रखना होगी। तो सारे ऑफिशियल्स के ऊपर भी नजर रखने के लिए स्पाइस लगाए जाते थे, जासूस लगाए जाते थे, ठीक है। तो ये पूरा सिस्टम था। इस तरह से आपको एक रफ आइडिया मिलेगा कि कैसे एम्पायर को गवर्न किया जाता था, कैसे रूल चलता था मौर्यन एम्पायर में, ठीक है। ये क्लियर हुआ। तो the emperor supervised them all, सारी चीजों को, सारे ऑफिशियल्स को, इन सारी चीजों को, सारे जो तरीके थे जिससे एडमिनिस्ट्रेशन चलाया जाता था, एम्पायर एम्परर जो थे तो इन सारी चीजों को सुपरवाइज करते थे, सब पे नजर रखते थे। Emperor supervised them all with the help of members of royal family, ठीक है। तो अब एम्परर जैसे चंद्रगुप्त मौर्य, तो चंद्रगुप्त मौर्य के बेटे, ठीक है, बेटे हो गए, उनके बाद में उनके कोई रिश्तेदार हो गए, तो ये सारे लोग जो हैं, इन सारे लोगों की मदद से ये रॉयल फैमिली का पार्ट हो गए, ठीक है। सब राजा की फैमिली के लोग हैं ना, तो रॉयल फैमिली के लोगों के साथ में इनकी मदद से क्या करते हैं, दूसरे सीनियर मिनिस्टर्स की मदद से राजा इन सारी चीजों को संभालता था। डायरेक्ट एम्परर जो था तो सारी चीजों को संभालता था। ये कहां की बात कर रहे हैं हम, ये देख रहे हैं जो सेंटर था उनका, पाटलिपुत्र जो था, कैपिटल जो था मौर्यन एम्पायर का, वहां से इस तरह का काम चलता था। फिर क्या होता है, फिर आप एम्पायर तो इतना बड़ा है ना, मौर्यन एम्पायर को आप देखोगे तो जहां तक देखोगे वहां तक मौर्यन एम्पायर है। तो इस सेंस में बाकी एरियाज को कैसे गवर्न किया जाता था, बाकी एरिया को कैसे रूल किया जाता था, ठीक है, वहां क्या चीजें होती थी, तो उसे समझते हैं। चलो, अदर एरियाज और प्रोविंसेस, जो दूसरे एरियाज दूसरे प्रोविंसेस हैं, ठीक है, तो these, these was ruled from a provincial capital such as Takshashila और उज्जैन। अब ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, जैसे इतना बड़ा एम्पायर है तो इतने बड़े एम्पायर को एक अकेला इंसान एक अकेली जगह से संभाल नहीं सकता है, तो पूरे एम्पायर में अलग अलग प्रोविंस बना दिए, मतलब पूरा एम्पायर उसके अंदर डिवाइड कर दिया अलग अलग स्टेट्स को, ऐसा मान लो, ठीक है, अलग अलग स्टेट्स को। जैसे आप देखते हो ना हमारा कंट्री इतना बड़ा इंडिया, तो अब इतने बड़े इंडिया को अकेले नहीं चला सकते ना प्राइम मिनिस्टर, तो वो क्या करते हैं, अलग अलग स्टेट में अलग अलग प्रोविंसेस में डिवाइड कर देते हैं। तो वैसे ही मौर्यन एम्पायर जो था, इस मौर्यन एम्पायर को क्या किया गया, डिवाइड कर दिया गया। तो अब अलग अलग जो प्रोविंसेस बनाई, तो उसमें क्या, जैसे तक्षशिला जो हो गई, तो एक जो नॉर्थ वेस्ट वाला एरिया था वहां पे गवर्नेंस जो होती थी तो तक्षशिला से होती थी, तक्षशिला वहां पे एक छोटा स्मॉल कैपिटल हो गया। पाटलिपुत्र पूरे एम्पायर का सेंटर हो गया, और उसके अंदर भी सब सेंटर्स कौन कौन से हो गए, तक्षशिला हो गया। तक्षशिला के बाद जैसे साउथ में देखोगे आप, ठीक है, साउथ में सेंट्रल इंडिया में देखोगे तो उज्जैन हो गया, ठीक है, ये एरियाज थे, इन एरिया से आ, कह सकते हैं रूल चलता था पूरा। क्लियर हुआ, फ्रॉम कंट्रोल फ्रॉम पाटलिपुत्र और तक्षशिला, तक्षशिला और उज्जैन, ठीक। अब यहां पे एक चीज समझना इंटरेस्टिंग क्या है कि ये सब जो प्रोविंसेस हैं उन्हें कंट्रोल करने के लिए एक एक कैपिटल बना दी है, लेकिन उन कैपिटल में भी क्या है, उन कैपिटल को कंट्रोल करने के लिए पाटलिपुत्र जो है, पाटलिपुत्र एक नजर रखने वाली बात, जैसे क्या होता है कि आपके एक मेन हेड है, ठीक है, एक, एक ऑर्गेनाइजेशन है, एक ऑर्गेनाइजेशन है, मान लो कि ऑर्गेनाइजेशन का नाम एबीसी लिमिटेड है, ठीक है। अब ये एबीसी लिमिटेड जो है, तो एबीसी लिमिटेड में क्या होता है, एक तो मेन हेड हो गए, अब ये जो मेन हेड है, मेन हेड के अंडर में भी क्या हो जाएंगे, सब हेड हो जाएंगे, ठीक है, सब हेड हो जाएंगे। उनसे बोलते हैं कि तुम ऑर्गेनाइजेशन का ये वाला डिपार्टमेंट, तुम ये वाला डिपार्टमेंट और तुम ये वाला डिपार्टमेंट संभालोगे। अब क्या होता है, जो मेन हेड है वो ऐसा नहीं कि वो छुट्टी पे चले जाएंगे कि बस अब मैंने सबको काम दे दिया, वो क्या करेंगे, वो इन सबको भी संभालेंगे ना। तो उसी तरह से क्या होता है कि जो पूरा प्रोविंस था उस पूरे प्रोविंस को तक्षशिला और उज्जैन जैसे सेंटर सब सेंटर्स बना के गवर्न किया जा रहा है वहां से। लेकिन अब इनके ऊपर भी नजर रखने के लिए क्या होता था, पाटलिपुत्र जो है, जो मेन सेंटर था, वहां से कंट्रोल किया जाता था। कैसे? तो रॉयल प्रिंस, ठीक है, royal prince were often sent as governors, ठीक है, local custom and rules were probably followed, तो जो लोकल कस्टम रूल्स थे उन्हें फॉलो किया जाता था और पाटलिपुत्र से ही जो रॉयल फैमिली के मेंबर्स होते थे उन्हें गवर्नर बना के पहुंचा दिया जाता था। क्या कि बेटा जाओ, आ, मैं पिताजी हूं तो मैं यहां पे पूरा एम्पायर संभाल लूंगा, आप क्या है, आप जाके तक्षशिला को संभाल लो थोड़ा सा, ठीक है, तक्षशिला वाले सेंटर को देखना, ऐसा कहानी होती थी। क्लियर है? तो अब आगे देखो क्या है, तो area lying between the centres. अब ये तो आपको मैंने बता दिया कि मेन मेन सेंटर जो थे, जैसे पाटलिपुत्र हो गया, तक्षशिला हो गया, यहाँ पे उज्जैन हो गया, यहां से तो ऐसे गवर्न किया जाता था, ठीक है। बाकी उसके बाद में जो area lying between the centres, अब जैसे ये एरिया है, ठीक है, जहां पे कोई सेंटर नहीं है, सिर्फ एम्पायर के अंडर में आ रहा है वो एरिया, उसे कैसे गवर्न करते थे, चलो देखते हैं उसे कैसे गवर्न करते थे। तो area lying between the centers, the Mauryas tried to control roads and rivers which were important for transport, ठीक है। अब एक सेंटर से दूसरे सेंटर तक जाना है तो ऐसा थोड़ी ना है कि आप मंत्र पढ़ोगे गायब होके वहां पहुंच जाओगे, आपको क्या करना होगा, उसके लिए एक जगह से दूसरी जगह मूव करना होगा। तो रोड्स, रिवर्स, ये इंपॉर्टेंट नेटवर्क हो जाते थे ट्रांसपोर्टेशन के लिए, तो these were controlled, ठीक है, इन्हें कंट्रोल किया जाता था, ठीक है। And to collect whatever resources were available and as tax and tribute. दो शब्द आए यहां पे, टैक्स एंड ट्रिब्यूट। टैक्स क्या होता है, ट्रिब्यूट क्या होता है, सोचो जरा, दोनों में डिफरेंस है, बताता हूं एक इंटरेस्टिंग। टैक्स मतलब क्या है कि राजा ने बोल दिया आपको ये देना है, इतना पैसा देना है, वन सिक्स्थ आपका जो टोटल प्रोड्यूस रहेगा वो हम टैक्स के फॉर्म में लगाएंगे, पढ़ के आए थे हम पिछले चैप्टर में, वो टैक्स हो गया, ठीक है। और ट्रिब्यूट में क्या हो जाता है, ट्रिब्यूट मतलब आप अपनी इच्छा से आए हो, ठीक है, मोर और लेस विलिंगली आप क्या कर रहे हो, चीजों को दे रहे हो कि हाँ ये हम आपकी, हमारी तरफ से हम आपको गिफ्ट दे रहे हैं, वो ट्रिब्यूट हो गया, ठीक है, जो अपनी तरफ से अर्पण कर दिया आपने, वो ट्रिब्यूट हो गया। तो क्या होता था कि अब जो एरियाज एम्पायर के, एम्पायर के जो सेंटर्स के बीच में आते थे, तो area lying between the centres, वहां पे क्या किया जाता था, रोड, रिवर्स, ये जो ट्रांसपोर्टेशन के तरीके मीडियम्स हैं, इन्हें कंट्रोल किया जाता था, इन्हें कंट्रोल किया जाता था। और जो भी यहाँ पे लोकली अवेलेबल आइटम्स रहते थे उन्हें टैक्स और ट्रिब्यूट के फॉर्म में लिया जाता था। अब बोलोगे सर आपको कैसे पता चला, आप गए थे क्या देखने, ठीक है, तो उसका आंसर क्या है देखो, रिकॉर्ड्स फ्रॉम अर्थशास्त्र। अब अर्थशास्त्र को देखोगे उठा के, ठीक है, तो अर्थशास्त्र क्या है? टेक्स्ट है, एक बुक है जिससे हमें मौर्यन एम्पायर के बारे में पता चलता है। हमें मौर्यन एम्पायर के बारे में कहां से पता चलता है? इंस्क्रिप्शंस, पिलर्स वगैरह इन सारी चीजों से और कुछ किताबों से। तो उनमें एक किताब इंपॉर्टेंट अर्थशास्त्र है। सवाल, ठीक है, एक होमवर्क देता हूं, मैंने आपको पहले बता चुका हूं कि अर्थशास्त्र किसने लिखी है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। तो इस तरह से छोटी छोटी माइन्यूट डिटेल्स ध्यान रखना, ये आपको वन मार्क्स में आ जाती है। क्लियर है? तो रिकॉर्ड्स फ्रॉम अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र में पता चलता है कि जैसे क्या है, रीजन के हिसाब से ट्रिब्यूट टैक्स लगाया जाता था। तो जो नॉर्थ वेस्ट वाला रीजन था, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट वाले रीजन से क्या लिया जाता था? ब्लैंकेट्स लिए जाते थे। देखो कहां पे नॉर्थ वेस्ट, ठीक है, ये पूरा कंट्री है, ये नॉर्थ होता है इस तरफ, तो नॉर्थ वेस्ट बोल रहे हैं, मतलब ये वाला रीजन जो है इसे नॉर्थ वेस्ट कहेंगे। तो नॉर्थ वेस्ट से क्या लिया जाता था? ब्लैंकेट। अब आप बोलोगे सर यहां ब्लैंकेट की फैक्ट्री थी क्या? नहीं, समझो यहां पे क्या, जैसे कश्मीर वगैरह जो वाला एरिया है, यहां पे लोग क्या करते हैं, शिप रियरिंग, गोट वगैरह को पाल के रखते हैं। यहां पे आप देखोगे जैसे पंजाब, लुधियाना वगैरह जो है, तो वहां पे बहुत ज्यादा प्रोडक्शन इन सारी चीजों का होता है, वुलन्स का होता है। तो उस सेंस में जो लोकली अवेलेबल है उसे टैक्स के फॉर्म में लेंगे ना। तो ऐसे क्या होता था, टैक्स ट्रिब्यूट भी लोकली अवेलेबल आइटम्स के हिसाब से लगाया जाता था और हमें अर्थशास्त्र से ये पता चलता है। जैसे नॉर्थ वेस्ट से क्या लिया जाता था, ब्लैंकेट, उसी तरह से साउथ से क्या लिया जाता था, गोल्ड और प्रीशियस मेटल लिया जाता था। क्यों? क्योंकि आप देखो तो यहाँ पे कोलार वगैरह गोल्ड माइंस जो हैं, ठीक है, तो वो जो गोल्ड माइंस थी यहाँ पे जब प्रीशियस मेटल अवेलेबल है तो यहां से मेटल का टैक्स ले लेंगे, मेटल को ट्रिब्यूट के फॉर्म में ले लेंगे। आया समझ में? तो टैक्सिंग जो होती थी वो भी क्या होती थी, लोकली अवेलेबल रिसोर्सेज के हिसाब से होती थी। क्लियर हुआ ये वाला पॉइंट? तो South India for its gold and precious stones, और ये हमें कहां से पता चलता है? अर्थशास्त्र से। टैक्स और ट्रिब्यूट का मैंने आपको डिफरेंस बता चुका हूं कि unlike taxes which were collected on regular basis, ठीक है, टैक्स रेगुलर बेसिस पे कलेक्ट किए जाते थे, tribute was collected as and when it was possible for people who gave a variety of things more or less willingly. तो ट्रिब्यूट क्या है कि जो लोग अपनी इच्छा से आके दे जाते थे वो ट्रिब्यूट होता था। टैक्स मैंडेटरी होता था कि आपको पे करना ही करना है, ठीक है, ये हो गया। तो ये टैक्स एक तरह से डोनेशन समझ लो, राजा के लिए सरप्राइज गिफ्ट समझ लो, ठीक है, वो हो गया। क्लियर? तो अब देखो आपने क्या क्या देख लिया कि सेंटर्स को कैसे गवर्न किया जाता था, सेंटर्स के बीच के जो एरिया थे उन्हें कैसे गवर्न किया जाता था, उन पर कैसे रूल किया जाता था। अब एक और जगह देखते हैं कि एम्पायर में जो क्या होता थी, जो फॉरेस्टेड रीजन होते थे, मतलब एम्पायर का वो हिस्सा जहां पे जंगल ही जंगल है। अब जंगलों को कैसे गवर्न किया जाता था, तो देखो people living in these area were more or less independent. तो पहली बात तो क्या है कि जो जंगलों में बीच में ट्राइब्स रह रहे थे उस समय वो इंडिपेंडेंट थे, वो अपने हिसाब से अपना छोटा सा कह सकते हैं क्लैन होता था, ट्राइबल क्लैन, उसको चलाते थे। उन्हें इतना पता था कि यहाँ पूरा का पूरा एम्पायर जो है हमारा बड़ा सा, ये किसके अंडर में है, ये मौर्यन डायनेस्टी के अंडर में है। लेकिन वो अपना जो छोटा लोकल लेवल पे फॉरेस्ट में रहते थे तो वो इंडिपेंडेंटली जीते थे, उनको ज्यादा ऐसा इंटरफेरेंस नहीं होता था कि राजा उनके ऊपर हमले कर रहे हैं, ठीक है। But but many have been expected to provide elephants, लेकिन अब उनको यह भी पता था कि हमारे ऊपर भी कौन है, मतलब हमारे ऊपर भी एक डॉन है, कौन? मौर्यन एम्पायर जो पूरी डायनेस्टी है, तो हमें उनको कुछ ना कुछ देना पड़ेगा। तो कभी-कभी टैक्स के फॉर्म में उनसे एलिफेंट, टिम्बर, हनी, ठीक है, honey and wax to Mauryan officials. तो मौर्यन ऑफिशियल्स जो होते थे उन्हें ये सब देना पड़ता था। ऑफिशियल्स होते थे, मैंने आपको पहले ही बता चुका हूं, क्योंकि इतना बड़ा एम्पायर अकेले राजा नहीं चला सकते हैं, ठीक है। तो, अ, फॉरेस्ट रीजन जो है, तो वहां से भी लोकली अवेलेबल जो आइटम्स थे उन्हें टैक्स ट्रिब्यूट के फॉर्म में ले लिया जाता था। क्लियर हो गया ना ये सारी चीजें? तो ये आपने एक आउटलुक देखा कि कैसे गवर्न किया जाता था, किसे, मौर्यन एम्पायर को किस तरह से गवर्न किया जाता था, रूलिंग कैसी होती थी एम्पायर की। आशा करता हूं चीजें यहां तक क्लियर है, सारी चीजें आपको समझ में आई है। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. Magnet Brains पर इसी तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक्स, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमैटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। घर बैठे आपका सिलेबस पूरा कंप्लीट हो सकता है। आपको क्या करना है, जो वीडियो लेक्चर्स हैं इन्हें यूट्यूब चैनल पर और वेबसाइट पर देखना है, अपना सिलेबस कंप्लीट करना है। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए magnet brains के बारे में। मिलते हैं Next Video में अगले टॉपिक के बाद, अ, साथ में, जिसमें मैं आपको थोड़ा सा कुछ मेगास्थनीस वगैरह के बारे में बताने वाला हूं। See you there, thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे the emperor and the capital city. Important topic है, अच्छे से समझना। देखो कनेक्ट करते हैं पहले। हमने क्या देखा अभी तक चैप्टर में कि धीरे से वो जो महाजन पद थे, वो जो किंगडम थे, उनसे बड़े-बड़े एम्पायर बन गए। बोलो हाँ, ठीक है। अब वो जो एम्पायर बने तो उन एम्पायर को कैसे गवर्न करना होगा ये हमने पिछले वीडियो में देखा, ठीक है, how those empires were being ruled. Clear. अब हम ये देखते हैं कि उस बड़े से एम्पायर में, मौर्यन एम्पायर में एम्परर की क्या पोजीशन होती थी। एम्परर के बाद में जो कैपिटल सिटी होता था उनका, जैसे हम देखेंगे पाटलिपुत्र मेन कैपिटल सिटी हो गया, तक्षशिला था, उज्जैन था, तो कैपिटल सिटी कैसी होती थी, ठीक है, ये तो बताऊंगा ही बताऊंगा मैं आपको, ठीक है। एक अकाउंट है आपकी बुक में, एक बॉक्स दिया है बस, लेकिन उसके साथ में एक इंटरेस्टिंग कहानी बताऊंगा कि कैसे मौर्यन एम्पायर के टाइम पीरियड में, ठीक है, मौर्यास के या फिर कह सकते हैं इंडियन रूलर्स के और ग्रीक रूलर्स के रिलेशन बने, ठीक। आपने अलेक्जेंडर के बारे में पढ़ के आए हो अभी आगे, ठीक है, तो वहां से कहानी कनेक्ट भी करेंगे, मजेदार टॉपिक होने वाला, बहुत सारी चीजें जानने को मिलेगी, ठीक है। देखो मेगास्थनीस का नाम आता है यहाँ पे। अब सवाल ये आता है आपके मन में कि मेगास्थनीस कौन है सर, ठीक है, नाम ही पहली बार सुन रहे हैं हम। तो मेगास्थनीस कौन है? ये एक, एक देखा जाए तो ग्रीक सिटीजन एक तरह से, ठीक है। He was appointed as a, as an ambassador to the court of Chandragupta. अब आपको यह पता है कि नंदा डायनेस्टी को हराया, किसने हराया, कहानी कनेक्ट करते चलना। नंदा डायनेस्टी को चाणक्य की मदद से चंद्रगुप्त मौर्य ने खत्म कर दिया। नंदा डायनेस्टी को खत्म करने के बाद उन्होंने क्या किया, मौर्यन डायनेस्टी को स्टैब्लिश कर दिया, ठीक है। मौर्यन डायनेस्टी स्टैब्लिश हो गई, कॉन्ग्रेचुलेशंस, मिठाई बंटवाओ। अब क्या है, मौर्यन डायनेस्टी स्टैब्लिश होने के बाद में चंद्रगुप्त मौर्य ने एक जो नया चैलेंज फेस किया वो ग्रीक इन्वेजन का चैलेंज फेस किया, ठीक है। थोड़ा सा मैप पे देखते हैं हम, देखो तो मैप पे क्या कहानी रहेगी हमारी। हाँ, आप देखोगे कि इतना बड़ा मौर्यन एम्पायर आपको देखने को मिल रहा है। चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पे इतना बड़ा नहीं हुआ होगा, लेकिन आप देखेंगे तो नॉर्थ वेस्ट में एक्सपेंड होता है मौर्यन एम्पायर। नंदा के टाइम पीरियड से ही था, तो वो पूरा नंदा को हराने के बाद में मौर्यास के पास में आ गया, चंद्रगुप्त मौर्य के पास में। अब क्या होता है कि यहां तक जैसे कौन आ गया था, अलेक्जेंडर आया था, आपको ध्यान हो तो रिवर ब्यास तक कौन आ गया था, अलेक्जेंडर आ गया था। अब अलेक्जेंडर को यहां पे किससे लड़ाई करना पड़ती है एक समय पे जब अलेक्जेंडर आता है तो अलेक्जेंडर लड़ता है पोरस से, ठीक है। अलेक्जेंडर और पोरस की जो लड़ाई होती है वो लड़ाई बहुत ही भयंकर होती है। अलेक्जेंडर जो वर्ल्ड कंकरर अपने आप को क्या बनाना चाह रहा था, दुनिया का पूरा सबसे बड़ा राजा बनाना चाह रहा था, वो भी पोरस का साहस देख के क्या हो जाता है, उसके पसीने छूट जाते हैं। उन्होंने बोला बस भैया यहीं से रिट्रीट कर लो, आगे और भी खतरनाक आ, कह सकते हैं और भी महारथी बैठे होंगे आगे, ठीक है। तो वो वहां से पीछे चले जाता है। अब वो पीछे चले जाता है तो उसके बाद में लेकिन ग्रीक रूलर्स, जो दूसरे ग्रीक रूलर्स रहते हैं वो यहां पे रूल करने लगते हैं, ठीक है। तो आप ये समझना कि मौर्यन एम्पायर से सटा हुआ जो बॉर्डर रहेगा यहां पे दूसरे ग्रीक रूलर्स रूल करेंगे। क्यों? क्योंकि यहां तक जो अलेक्जेंडर है वो आया था, ठीक है, मैसेडोनिया से आया था अलेक्जेंडर, तो मैसेडोनिया से यहां तक जब आया तो उसके बाद में दूसरे ग्रीक रूलर्स को वो छोड़ के गया, ठीक है। तो दूसरे ग्रीक रूलर्स को जिनको छोड़ के गया उनमें से कौन था एक ग्रीक रूलर जिसे वो छोड़ के गया, तो वो था मेगास्थनीस नहीं, वो था सेल्यूकस निकेटर, ठीक है, सेल्यूकस निकेटर वन और ये चंद्रगुप्त। अब इनकी कहानी सुनाता हूं मैं, कनेक्ट कर पाया हो ना? तो देखो क्या होता है, मेगास्थनीस एक एम्बेसडर है किसके कोर्ट में, चंद्रगुप्त के कोर्ट में। अब वो चंद्रगुप्त के कोर्ट में कैसे आया टपका, ग्रीक है वो तो, ठीक है, ग्रीक सिटीजन है, वो यहां कैसे आ गया, तो उसके पीछे की कहानी समझना। अलेक्जेंडर ने सेल्यूकस निकेटर को छोड़ के गया कि भैया एम्पायर संभालना आप, ठीक है, तो मौर्यन एम्पायर से एकदम सटी हुई बॉर्डर थी। अब सेल्यूकस निकेटर ने क्या सोचा कि अलेक्जेंडर डर गया, मैं थोड़ी ना डरूंगा, मैं हमला करता हूं, ठीक है। तब क्या होता है, चंद्रगुप्त और सेल्यूकस निकेटर इनके बीच में लड़ाई होती है, ठीक है, इन दोनों के बीच में लड़ाई होती है, चंद्रगुप्त और सेल्यूकस निकेटर के बीच में वॉर होती है। उसमें क्या होता है, चंद्रगुप्त पसीने छुड़वा देते हैं किसके, सेल्यूकस निकेटर के। सेल्यूकस निकेटर हार जाता है और फिर अब क्या है, उन्होंने बोला कि ऐसे लड़ते रहेंगे तो लड़ते ही रह जाएंगे, चलो अपन पीस ट्रीटी साइन करते हैं। पीस ट्रीटी का मतलब क्या होता है, मतलब कि अब शांति शांति संधि हम साइन कर लेते हैं कि हाँ अब आगे नहीं लड़ेंगे। तो सेल्यूकस निकेटर से चंद्रगुप्त ने पहले तो क्या कर लिया, बहुत सारी टेरिटरी ले ली, चलो सारी जगह दे दो। तो अफगानिस्तान वगैरह तक जो एम्पायर एक्सपेंड हुआ है ना, क्योंकि अलेक्जेंडर तो ब्यास तक आ गया था, आगे जो एम्पायर एक्सपेंड हुआ तो वो सब कुछ चंद्रगुप्त ने ले लिया। कुछ कुछ स्कॉलर्स ये बोलते हैं। अब देखो इस टाइम पीरियड में क्या है, दो सोर्सेज हैं हिस्ट्री के, कुछ ग्रीक टेक्स्ट से हिस्ट्री पता चलती है, कुछ इंडियन टेक्स्ट से। तो उन दोनों में क्या है, अलाइनमेंट नहीं है, कहीं कहीं पे कंफ्यूजिंग भी होता है। लेकिन मैं आपको एक सिंप्लीफाइड स्टोरी बताते चल रहा हूं कि चंद्रगुप्त ने सेल्यूकस निकेटर से क्या ले लिया, बहुत सारा टेरिटरी ले लिया, बदले में सेल्यूकस निकेटर को एलिफेंट वगैरह हाथी घोड़े दे दिए, बोलते कि जाओ तुम अपने उधर रूल करना, इधर मत आना मेरे पर अब, ठीक है। और क्या होता है पीस ट्रीटी में, आप बोलते हैं कि तुम्हारा कोई भरोसा नहीं, तुम पलट के आ जाओगे, तो इसके लिए तुम तुम्हारी लड़की की शादी मुझसे करवा दो, ठीक है। तो क्या बोलते हैं कि दामाद बना लो, दामाद के हमला नहीं करोगे ना। तो उस सेंस में क्या होता है, सेल्यूकस निकेटर से पीस ट्रीटी में यह भी तय किया जाता है कि सेल्यूकस निकेटर की जो डॉटर है, ठीक है, हेलेना, हेलेना जो है तो हेलेना से चंद्रगुप्त की शादी करवा दी जाती है, ठीक है, बधाई हो, सेनाई बज गई इनके यहां। तो अब इस सेंस में क्या आया, आपको ट्रीटी समझ में आ गई, पूरी कहानी समझ में आ गई। तो सेल्यूकस निकेटर और चंद्रगुप्त अब क्या बन गए, रिश्तेदार बन गए। तो अब रिश्तेदारी थी तो उन्होंने बोला कि यार मेरी बेटी दे रहा हूं आपको, तो ध्यान रखने के लिए मैं एक अपना एम्बेसडर बिठा देता हूं। एम्बेसडर बिठा देता हूं कहां, चंद्रगुप्त के कोर्ट में। अब क्लियर हो गया ना कि मेगास्थनीज जो था, मेगास्थनीज एक एम्बेसडर था किसके यहां, चंद्रगुप्त के कोर्ट में। एम्बेसडर क्या होता है वो समझा देता हूं, अभी बोल रहा हूं सर एम्बेसडर नहीं पता है। एम्बेसडर मतलब कि जैसे आप देखते हैं इंडिया है, तो इंडिया से हम क्या करते हैं, किसी एक गवर्नमेंट ऑफिशियल को अमेरिका में बैठा देते हैं, और वो क्या करते हैं अमेरिका में इसलिए नहीं बैठाते कि जाओ घूमो फिरो, वो इंडिया और अमेरिका के रिलेशन को संभालेंगे, ठीक है। तो इंडिया की तरफ से वो रिप्रेजेंटेटिव है इंडिया के अमेरिका में, तो ऐसे एम्बेसडर हो गए, ठीक है। तो वैसे ही सेल्यूकस निकेटर ने क्या किया, अपना अपनी बेटी के साथ साथ एक एम्बेसडर को भी पहुंचाया चंद्रगुप्त मौर्य के कोर्ट में। और ये एम्बेसडर जो है तो ग्रीक और इंडो इंडो ग्रीक रूलर्स जो है तो उनके बीच के रिलेशन यहां से क्या आपको देखने को मिलेंगे कि इनके बीच में रिलेशंस डेवलप हुए, ठीक है। फिर आगे देखोगे तो सेल्यूकस निकेटर ने मेगास्थनीज को पहुंचाया, फिर और आगे आने वाले जो रूलर्स थे तो चंद्रगुप्त के बारे में बिंदुसार के टाइम पीरियड में भी ऐसे ही एम्बेसडर आएंगे, अशोक के टाइम पे भी आएंगे, दशरथ के टाइम पे भी आएंगे। तो एम्बेसडर जो है ग्रीक एम्बेसडर वो आते रहे इंडियन रूल कह सकते हैं मौर्यन एम्पायर में, और स्पेसिफिकली पाटलिपुत्र में जो कोर्ट लगता था जहां, वहां जाके बैठते थे। आपने अगर एपिसोड वगैरह देखे होंगे Ashoka के, चंद्रगुप्त मौर्य के, तो आपको समझ में आएगा कि इंडियंस अलग दिख रहे हैं, इंडियंस के बीच में कुछ गोरे गोरे से लोग भी हैं, ठीक है। तो सवाल आता है ये कहां से आए, तो मैंने आपको कहानी कनेक्ट करवा दी है, ध्यान रहेगा ना आप। तो ये आप देखना इंडियंस और ग्रीक्स के बीच में कनेक्शन यहां से डेवलप हुआ है। अब फिर क्या होता है, जैसे चंद्रगुप्त थे तो इनकी दो शादियां हुई, ठीक। तो एक तो नंदा की बेटी थी, दूसरा जैसे अगर आप देखोगे तो क्या है, सेल्यूकस निकेटर की बेटी है। तो इस तरह से फिर क्या है, अब जब अलग अलग वाइफ से अलग अलग वाइफ से अलग अलग बच्चे होंगे, उनके बीच में आपस में फिर इंटरनल कंफ्लिक्ट्स, तो पूरी कहानी है, ठीक है, वो प्रोग्राम मटेरियल है पूरा। बाकी आपको एक हिस्ट्री समझ में आ गई यहाँ पे, ठीक है। तो हाँ, हम ये पढ़ क्यों रहे हैं सारा सब कुछ, क्योंकि हमें एम्परर और कैपिटल सिटी के बारे में जो इंफॉर्मेशन मिलती है तो वो अर्थशास्त्र से तो मिलती है, ठीक है, जो बुक है। अर्थशास्त्र के साथ साथ में क्या होता है, अब ये एक देख सकते हैं थर्ड पर्सन पर्सपेक्टिव देंगे। मेगास्थनीस इंडिया के नहीं है ना, तो ये जब इंडिया में आए होंगे तो इन्होंने क्या देखा होगा इंडिया में, एम्परर के बारे में क्या देखा होगा, कैपिटल सिटी के बारे में क्या देखा होगा, ठीक है। तो वो सारा सब कुछ हमें पता चलेगा। ये मैंने आपको एक्सप्लेन करा है, तो वो सब कुछ हमें कैसे पता चलेगा, तो Megasthenes wrote an account about what he saw. उन्होंने इंडिया में जो देखा उस बारे में लिखा। कहां पे लिखा, ठीक है, हाथ पे थोड़ी ना लिखा होगा, तो उन्होंने अपनी एक बुक में लिखा। बुक का नाम क्या है, इंडिका। अब इंपॉर्टेंट चीजें बता रहा हूं जो कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हैं उन लोगों के लिए, कि आपको इस तरह से बुक किसने क्या लिखी। अर्थशास्त्र जैसे कौटिल्य ने लिख दी, उससे हमें पता चलता है। इंडिका किसने लिख दी, इंडिका जो बुक है वो लिख दी मेगास्थनीस ने, इससे हमें पता चलता है हिस्ट्री के बारे में, ठीक है। अब क्योंकि आज से तीन हजार, दो हजार तीन सौ साल पहले कोई भी नहीं था, ना मैं था ना आप थे ना कोई था, तो हमें पता कहां से चलेगा, इन्हीं सोर्सेस से तो पता चलेगा, ठीक है।
तो मेगास्थनीज ने जो बुक लिखी उसका नाम इंडिका, ध्यान रहेगा ये। चलो अब इंडिका में था क्या, ठीक है, तो अबाउट रिगार्डिंग, रिगार्डिंग एम्परर, ठीक है, अबाउट हटा देते हैं, अकाउंट रिगार्डिंग एम्परर, एम्परर के बारे में क्या लिखा था बुक में, तो the occasion on which emperor appears in public are celebrated with grand royal procession. तो मेगास्थनीज लिखते हैं कि एम्परर की इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट पोजीशन होती थी कि जब वो पब्लिक के बीच में आते थे ना किसी ओकेशन पे, तो वो एकदम ग्रैंड प्रोसेशन से निकलते थे, मतलब भव्य रैली होती थी, ठीक, भव्य रैली होती थी। He is carried in a golden palanquin, ठीक है, गोल्डन प्लैंक्विन क्या होता था, मतलब सोने की पालकी में बिठा के ले जाते थे राजा को, इस तरह से बताया। तो इससे क्या समझ में आया कि राजा की पोजीशन जो थी वो बहुत सिग्निफिकेंट हो गई थी। इसको आप अगर अर्ली वैदिक से कंपेयर करोगे, जो आप आगे पढ़ के आए चैप्टर में, तो अर्ली वैदिक टाइम पीरियड में ऋग्वेद में क्या पता चलता है, राजा ऐसे ही है, ठीक है, चलते फिरते कोई भी फटकार देता था। लेकिन यहां पे राजा को देखो आप, राजा की पोजीशन कितनी इंपॉर्टेंट हो गई है, सोने की पालकी में बिठा के ले जा रहे हैं। His guards ride elephants decorated with gold and silver, ठीक है, सोने चांदी से किसको सजाया जाता था, हाथियों को, इंसानों को नहीं मिल रहा है सोना चांदी, और हाथी को सजाया जाता था उस समय पे। इसका मतलब क्या है कि हाँ वहां पे रिसोर्सेज भी बहुत ज्यादा थे उस एम्पायर में, ठीक। Some of the guards carry tree on which live birds, live birds including a flock of trained parrots circle about the head of emperor, ठीक है। तो अब यहां पे क्या है कि कुछ गार्ड्स पेड़ लेके चलते थे, ठीक है। आप सोच रहे होंगे इतना बड़ा पेड़ गार्ड छोटे से कैसे लेके चलते होंगे, बहुत ज्यादा बड़े बड़े पेड़ नहीं, लेकिन कुछ डेकोरेटिव पीस जो रहते हैं उन्हें लेके चलते थे। उन पेड़ों के ऊपर क्या रहता है, आपको पक्षी मिलेंगे, तो जैसे स्पेशली ट्रेन पैरट्स रहते थे, ठीक है, जो राजा की बड़ाई कर रहे हैं सारी चीजें। तो मतलब उस तरह से एक वो सिनेरियो देखा मेगास्थनीज ने, जो देखा होगा वही लिखा होगा, ठीक है, झूठ थोड़ी ना बोलेगा इंसान। तो फिर क्या होता है, ये सारी चीजें हुई हैं। The king is normally surrounded by armed women, ये एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज देखने को मिली है, ठीक है। आपको क्या देखने को मिलेगा कि लड़ाई या फिर कह सकते हैं बॉडीगार्ड्स या फिर कह सकते हैं कि जो पब्लिक स्फीयर था उसमें अधिकतर हम अभी तक मेन को देखते आ रहे हैं कि पुरुष जो रहते हैं, पुरुष प्रधान आ, समाज था आपका, जहां पे सोसाइटी जो थी पैट्रियार्कल थी, आपने ये देखा था। लेकिन यहां आपको क्या देखने को मिल रहा है, क्या लिखा मेगास्थनीज ने कि the king is normally surrounded by armed women. तो राजा की रक्षा कौन करता था, हथियारबद्ध महिलाएं, ठीक है। आर्म्ड वुमेन मतलब क्या है, ऐसी महिलाएं जिनके पास हथियार थे। तो ये एक डिस्टिंक्टिव चीज देखने को मिली हमें कि मेगास्थनीज के अकाउंट के हिसाब से वुमेन को ट्रेन किया जाता था, ठीक है, कि वो हथियार लेके चले। He is afraid that someone may try to kill him. और ये हथियारबद्ध महिलाएं क्यों होती थी, ये गार्ड्स क्यों होते थे उनके आजू बाजू राजा के, क्योंकि ये डर बना रहता था कि राजा को कोई हमला ना कर दे। क्यों? क्योंकि राजा एक इंपॉर्टेंट पोजीशन है, अब किसने किससे राजा से क्या रिलेशन है, उन सारी चीजों को संभालते हुए। जैसे हम देखते हैं ना हमारे प्राइम मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर रहते हैं तो काला चश्मा लगा के बढ़िया सिक्योरिटी गार्ड्स जो रहते हैं उनके आजू बाजू, ठीक है, तो वो खड़े रहते हैं। क्यों? क्योंकि हमें डर रहता है कि कहीं कुछ हो ना जाए, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद में he has special servants to taste the food before he eats. ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, शायद आपने ये कहानी सुनी भी होगी कहीं ना कहीं, ठीक है, बहुत फेमस कहानी है, क्योंकि क्या कि राजा को स्पेशली ट्रेंड सर्वेंट्स होते थे तो कुछ भी खाना देने से पहले क्या किया जाता था, वो सर्वेंट्स चखते थे ताकि अगर कुछ उसमें खराब मिला हो तो हम पहले चले जाएं, राजा बच जाए, ठीक है। और ये भी एक कहानी है बहुत फेमस है ये, क्या कि चाणक्य जो है, तो चाणक्य क्या करते थे, चंद्रगुप्त मौर्य को रोज खाने में थोड़ा थोड़ा जहर देते थे। क्यों जहर देते थे, मारना चाहते थे क्या? नहीं, वो थोड़ा थोड़ा एकदम छोटी मात्रा में जहर देते थे ताकि क्या वो पॉइजन देते, ताकि जिससे क्या हो राजा के अंदर एक, एक वो आ, कह सकते हैं बॉडी के अंदर एंटीबॉडीज डेवलप हो जाए, जिससे वो कल को कोई उन्हें जहर दे तो उन्हें कोई फर्क ही ना पता पड़े, ठीक है। तो थोड़ा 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 रोज रोज देखिए, जैसे पोलियो लगाते हैं ना, पोलियो का वायरस क्यों डालते हैं, वीक वायरस डाल देते हैं, ठीक है, ताकि हमारे अंदर उससे लड़ने के लिए क्षमता डेवलप हो जाए। तो चंद्रगुप्त मौर्य को मजबूत बनाने के लिए चाणक्य ने यह दिमाग लगाया था, ठीक है, कि कल को कोई राजा को जहर भी दे अगर तो राजा बच जाए, ठीक। तो ये कहानियां हैं मतलब इस तरह की, आया समझ में। He never sleeps in the same bedroom for two nights. और राजा की जान पे जब इतना खतरा बना रहता था तो राजा कभी भी दो रात से ज्यादा किसी एक रूम में नहीं रुकता था। मतलब राजा की पोजीशन जो वो शिफ्ट होती रहती थी, ठीक है, कि कहां राजा है किसी को पता नहीं रहता था। तो राजा को पूरी तरह से क्या स्ट्रेटेजिकली प्रोटेक्ट किया जाता था। ये राजा के बारे में ये ऑब्जर्वेशंस किसकी रही है, मेगास्थनीज की रही है, जो हमें उसकी बुक से पता चलती है। तो दी एम्परर, ठीक है, एम्परर के बारे में पता चला हमें कि उस समय पे जो मौर्यन एम्पायर था तो उसमें एम्परर की क्या पोजीशन थी। आप बोल रहे होंगे सर हम Ashoka के बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है, Ashoka का मतलब चैप्टर का नाम Ashoka है और अभी तक तो Ashoka आए नहीं है, आएंगे पिक्चर में, लेकिन आप पहले Ashoka जहां रूल करेंगे, जो एम्पायर चलाएंगे मौर्यन एम्पायर, उसे तो समझो आप, ठीक है। तो राजा की इतनी सिग्निफिकेंट पोजीशन हो गई। फिर अगर बात की जाए कैपिटल सिटी, कैपिटल सिटी जैसे पाटलिपुत्र, तो about Pataliputra modern day Patna, जो आज पटना है वो पहले किस नाम से जाना जाता था, पाटलिपुत्र से। तो उसके बारे में क्या पता चलता है हमें मेगास्थनीज के अकाउंट से। तो मेगास्थनीज देखो पटना के बारे में क्या लिखते हैं, पाटलिपुत्र के बारे में। This is a large and beautiful city, एक बड़ी और बहुत सुंदर सिटी बताया गया है। It is surrounded by massive wall. अब देखो आपको ध्यान होगा मैंने बताया था महाजनपद टाइम पीरियड से ही फोर्टिफिकेशन चालू हो गया था, मतलब किलाबंदी बहुत पहले से ही चालू हो गई थी। तो अब आते आते अब तो एक बड़ा एम्पायर बन गया, तो फॉर श्योर जो उनका कैपिटल सिटी होगा उसको बहुत बेहतरीन तरह से किला बनाया होगा उसके आजू बाजू। It has 570 towers and 64 gates. तो फैक्चुअल डिटेल, इतने सारे टावर्स हैं, इतने सारे गेट्स हैं। The houses of two two and three stories, ठीक है, तो दो से तीन मंजिला क्या है आपको मकान देखने को मिलेंगे। Are built of wood and mud bricks, ठीक है, लकड़ी का इस्तेमाल किया गया है, मिट्टी का इस्तेमाल किया गया है, उससे फिर घर बनाए गए हैं। The king's palace is also of wood and decorated with stone carvings. तो राजा का जो महल है उसको भी क्या बनाया गया है, लकड़ी से बनाया गया है, स्टोन कार्विंग से उसे डेकोरेट किया गया है, सुंदर बनाया गया है कुल मिला के। It is surrounded with garden and enclosure for keeping birds. तो आप देख रहे हो बर्ड्स से बहुत प्यार होता था राजा को उस समय पे, तो गार्डन वगैरह है, बर्ड्स वगैरह है, ये सारी चीजें आपको कहां देखने को मिलेगी, कैपिटल सिटी में देखने को मिलेगी, ठीक है। तो फॉरेन अकाउंट हो गया, एक इंडिका अर्थशास्त्र हो गया, तो इन किताबों से हमें यह पता चलता है, मेगास्थनीज के अकाउंट से हमें यह पता चलता है कि एम्परर की क्या पोजीशन थी, कैपिटल सिटी की क्या पोजीशन थी, कब, मौर्यन एम्पायर में। क्लियर हुआ? So this was all about this topic. I hope you enjoyed it. सारी चीजें आपको समझ में आई है, ठीक है। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. Magnet brains पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमैटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। जी हाँ, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए magnet brains के बारे में। मिलते हैं Next Video में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Ashoka a unique ruler and Kalinga war के बारे में। दो टॉपिक्स हैं यहां पे देखो, a unique ruler and Kalinga war. Ashoka को एक यूनिक रूलर क्यों कहा गया, क्या ऐसी खास बात थी, वो मैं आपको बताऊंगा, और कलिंग वॉर क्या है ये भी बताऊंगा। थोड़ा सा कनेक्ट करें टॉपिक को, तो आपने ये देख लिया कि किंगडम से एम्पायर बन गए, बोलो हाँ। अब ये जो एम्पायर बने ना, इन एम्पायर को गवर्न करने का काम जो था वो भी अच्छी तरह से चल रहा था। सारी चीजें, एक एम्पायर की पोजीशन बहुत मजबूत होती थी, एम्पायर की पोजीशन के साथ साथ उनकी कैपिटल सिटीज बहुत सुंदर होती थी, बहुत बड़ी होती थी, विशाल होती थी, भव्य होती थी। ये सारी चीजें आप देख चुके हैं, समझ चुके हैं। अब मौर्यन एम्पायर, चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य के बाद में बिंदुसार, बिंदुसार के बाद में Ashoka. तो मौर्यन एम्पायर में Ashoka के टाइम पे जितना एक्सपेंशन हुआ उतना कभी नहीं हुआ है, ठीक है। तो Ashoka के टाइम पे जितना एक्सपेंशन हुआ है वो क्या हुआ, Ashoka यूनिक रूलर क्यों है, कलिंग वॉर जो एक तो क्या है, कह सकते हो कि एक टर्निंग पॉइंट रहा है मौर्यन एम्पायर में, Ashoka की अपनी लाइफ में, Ashoka को Ashoka the great बनाने में, ठीक। वो सारी चीजें हम इस वीडियो में जानने वाले हैं, समझने वाले हैं। देखिए, सबसे पहले जो मौर्यन एम्पायर था, तो the most famous Mauryan ruler was Ashoka, no doubt. Ashoka के बाद में भी रूलर आए, ऐसा नहीं कि अशोक के बाद चीजें खत्म हो गई है, लेकिन सबसे फेमस Ashoka थे, चंद्रगुप्त मौर्य थे। तो ये जो बड़े बड़े नाम है मौर्यन एम्पायर में, उसमें Ashoka का नाम बहुत बड़ा था। फिर क्या होता है, अब सवाल ये आता है कि why he is considered as a unique ruler. तो उनकी जो सोच थी, उनके जो काम थे, उससे उन्हें यूनिक बनाया गया। क्या सोच थी देखो, he was the first ruler who tried to take his message to the people through inscription. दिमाग चलाया उन्होंने बहुत तेज, क्या कि उन्होंने बोला हम किताबें लिखवाएंगे, किताबें बचे ना बचे क्या भरोसा, ठीक है, हमारे ये जो रिमेन्स है एम्पायर, ये बचे ना बचे कोई भरोसा नहीं है, लेकिन पत्थरों के ऊपर अगर लिखवा दिया जाएगा, ठीक है, इंस्क्रिप्शंस बनवा दिए जाएंगे, पिलर्स के ऊपर अगर लिखवा दिया जाएगा, वो जरूर बचेंगे, ठीक है। तो उन्होंने हिस्ट्री बनाने के लिए या फिर कह सकते हैं कि अपना रिकॉर्ड रखने के लिए इंस्क्रिप्शंस का इस्तेमाल किया, और एक नहीं कई सारे इंस्क्रिप्शंस, कई सारे पिलर्स वगैरह, ये सारी चीजें मिलती हैं, जिससे हमें क्या पता चलता है, जिससे हमें
मौर्यन एम्पायर के टाइम पीरियड का पता चलता है, Ashoka के रेन का पता चलता है कि Ashoka के टाइम पीरियड में कैसे क्या चीजें चल रही थी। तो he was the first ruler who tried to take his message to the people through inscriptions. ध्यान रहेगा ना, इंस्क्रिप्शन में पहले भी बता चुका हूं कि पत्थर के ऊपर जब आप लिखवा देते हो ऐसे, वो इंस्क्रिप्शन रहता है, इससे हमें History पता चलती, बहुत important. Clear? Most of Ashoka's inscriptions were in Prakrit and were written in Brahmi script. ठीक है, तो ये देखो प्राकृत लैंग्वेज में लिखा गया। ठीक है, प्राकृत स्क्रिप्ट जैसे आप देवनागरी हिंदी होती है तो वैसे एक स्क्रिप्ट क्या है, ब्राह्मी, ब्राह्मी स्क्रिप्ट जो है, तो ब्राह्मी स्क्रिप्ट में प्राकृत लैंग्वेज में लिखा गया। ये ये बताइए एक बहुत अच्छी बात हुई है, क्यों? क्योंकि जैसे संस्कृत आप देखोगे कि इससे पहले जो महाजनपद, महाजनपद से पहले आप वैदिक एज, वो सारा टाइम पीरियड देखोगे तो उसमें संस्कृत का डोमिनेशन ज्यादा था। अब वो संस्कृत से हटके जब प्राकृत में लिखवाई गई चीजें, तो ये लोकल पीपल के काम की चीज थी। प्राकृत में लिखा है, आसान भाषा है, ठीक है, प्राकृत के अलग अलग वर्जन होते थे, जैसे मगध में मगधी चलती थी, तो उससे क्या होगा कि लोगों को पढ़ने में आसानी रहेगी, लोगों को समझने में आसानी रहेगी। आम जनता के बारे में सोचा, आम जनता के सोच के हिसाब से सोचा, तरीका जो था वो बहुत यूनिक था, इस कारण से Ashoka को एक यूनिक रूलर कहा गया। ठीक है, तो आप देख रहे हो कि Ashoka के टाइम पीरियड में एफिशिएंटली काम होगा। ठीक है, एफिशिएंटली काम होगा, एक्सपेंशन भी होगा बहुत ज्यादा। अब एक्सपेंशन कैसे होगा मौर्यन एम्पायर का, तो देखो Ashoka's वॉर ऑन कलिंग क्या होता है मौर्यन एम्पायर के टाइम पीरियड में, जैसे आप देखोगे तो ये चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पीरियड का जैसे बता रहा है, उसके बाद में बिंदुसार वगैरह, तो उन्होंने नॉर्थ वेस्ट में बहुत एक्सपेंशन कर लिया, ठीक है, साउथ में भी चले गए, इधर भी पूरा का पूरा मगध जो था तो उनके कंट्रोल में था। लेकिन अब क्या होता है कि यहां पे जो कलिंग वाला एरिया है ये, ठीक है, कलिंग, कलिंग मतलब क्या है, जो आज का प्रेजेंट डे उड़ीसा है, ठीक है, तो प्रेजेंट डे उड़ीसा जो है इस एरिया को कलिंग कहा गया है, ठीक है, इस एरिया को कलिंग कहा गया है। तो अब क्या होता है, चंद्रगुप्त मौर्य की डेथ के बाद में बिंदुसार, बिंदुसार कोशिश करता है कि वो कलिंग के ऊपर कब्जा कर ले, कलिंग के ऊपर कब्जा नहीं कर पाता है। बिंदुसार के बाद में फिर Ashoka जब रूलर बनते हैं तो Ashoka रूल करते करते आठ साल तक उन्होंने रूल किया और आठ साल के बाद में उनके टाइम पीरियड में उन्होंने हमला किया कलिंग के ऊपर, ठीक है, और सक्सेसफुली ही कैप्चर्ड दी कलिंग, ठीक है, कलिंग वाले रीजन पर उन्होंने कब्जा भी कर लिया, जीत गए मतलब यहां पे, ठीक है। तो ये कलिंग वाला रीजन ध्यान रखना। अब रूलर कौन था सर यहां का, तो मैं बताता हूं कि कल्चरली यहां कोई राजा था नहीं, यहां के लोग अप, अपने आप को अपने आप से गवर्न करते थे। और इसकी सिग्निफिकेंस देखो, अटैक करने के लिए इतने आतुर क्यों थे, मतलब क्यों वो अटैक करना चाह रहे थे बिंदुसार भी ये सारे लोग, क्योंकि ये रीजन जो है सबसे पहले तो कोस्टल एरिया मिल रहा है आपको, यहां से आप समुद्र में जाके कहीं भी जा सकते हो, ठीक है, कोस्टल एरिया। साथ ही साथ में क्या है कि इस रीजन में बहुत ज्यादा फॉरेस्टेड ट्रैक जो था, ठीक है, जंगल था, जंगल में हाथी थे, रिसोर्सेज थे, प्रीशियस मेटल्स थे। तो मौर्यन रूलर्स जो थे उन्होंने सोचा कि यहां पे कब्जा करना फायदे का सौदा है, फायदे का सौदा है, ठीक है, ये ध्यान रहेगा आपको। तो उस सेंस में क्या होता है कि कलिंग वॉर में कलिंगा जो था, ancient name of coastal Odisha, ये मैंने बता दिया, ये Ashoka जो है तो यहां पे वॉर होती है और वॉर में जीत भी जाते हैं Ashoka, ठीक है। कलिंग के जो लोकल कह सकते हैं चीफिशियंस थे, जो लोकल आर्मी थी उसको हरा के वो जीत भी जाते हैं Ashoka, ठीक है। Ashoka fought a war to conquest Kalinga, ठीक है। लड़ाई लड़ी गई, जीत भी गए। जीतने के बाद में वो क्या होता है ये समझो, जीतने मतलब जीत मायने नहीं रखती यहाँ पे, जीतने के बाद में जो आफ्टर माथ था ना, जो लड़ाई के बाद की बात हुई है, वो बहुत ज्यादा मायने रखती है। क्या होता है कि कलिंग आर्मी के लगभग लगभग डेढ़ लाख लोगों की जान जाती है, ठीक है। कलिंग आर्मी के साथ साथ में मौर्यन एम्पायर के भी जो मौर्यन आर्मी थी तो उसमें भी सत्तर अस्सी हजार लोगों की डेथ होती है। इतनी ज्यादा क्या होता है, इतना ज्यादा ब्लडशेड होता है, ढाई लाख लोग मर गए लगभग लगभग, इतने लोगों का खून बहा किस लिए? सिर्फ वॉर के कारण, क्योंकि सिर्फ जो अभी जहां पे जो रूल कर रहे हैं उन रूलर्स को हटा के मौर्यन एम्पायर को, मौर्यन एम्परर्स को रूल करना था, उसे मौर्यन एम्पायर के अंदर जोड़ना था कलिंग को, ठीक है। तो ये जो ब्लडशेड हुआ, इस ब्लडशेड ने क्या कर दिया अशोक को, ठीक है, अशोक सम्राट को क्या कर दिया, अंदर से झंझोड़ के रख दिया। तो however he was so horrified when he saw the violence and bloodshed that he decided not to fight any more wars, ठीक है। तो उन्होंने क्या कर दिया, बोल दिया कि आज ये जो खून खराबा हुआ, इतना खून खराबा मैंने जीवन में कभी नहीं देखा है, ठीक है। और ऐसा कहा भी जाता है कलिंग वॉर जो है तो it is one of the deadliest war in the Indian history, ठीक है, बहुत भयानक वॉर, वॉर रही है वो। तो उस वॉर के बाद में उन्होंने क्या कह दिया Ashoka ने कि I give up war from now, ठीक है, आज से मैं लड़ाई खत्म करता हूं, ठीक है। अब बोलोगे लड़ाई खत्म कर दी मतलब अब मौर्यन एम्पायर पर कोई भी हमला कर सकता है, ठीक है। मौर्यन, ऐसा नहीं है मौर्यन एम्पायर कमजोर हो गया, मौर्यन एम्पायर लड़ाई खत्म करने के बावजूद भी आगे बढ़ा, ठीक है। और यूनिक कहने के पीछे एक कारण यह भी है, he is the only king in the history of the world who gave up conquest after winning the war. जीत गए थे वो, ठीक है, एक टेरिटरी मैंने जीत ली, लड़ाई लड़ाई करके इतने सारे लोगों की जान गई, जीत ली, लेकिन फिर भी मैंने क्या बोल दिया कि नहीं ये जीत किसी काम की नहीं, मैं इस टेरिटरी को छोड़ता हूं। तो who gave up conquest after winning war, ठीक है, he is the only king in the history जिन्होंने क्या बोल दिया कि ये जीत किसी काम की नहीं, मैं इस टेरिटरी को वापस छोड़ देता हूं, मैं इस पर कब्जा नहीं करना चाहता हूं, मैंने इतना ब्लडशेड किया है कि वो किसी काम की नहीं टेरिटरी मेरे, ठीक है। तो ये पूरी कहानी रही है, मैंने आपको एक्सप्लेन करा, आशा करता हूं आप समझ पाए। अब देखो यहां रिलेट करने वाली चीजें क्या हैं। Ashoka का रूल करने का तरीका यूनिक था, इंस्क्रिप्शंस वगैरह बनवाए, लोगों के बारे में सोचा, ठीक है। अब नो डाउट वो क्या थे, बहुत एग्रेसिव थे। देखो कुछ कुछ बुद्धिस्ट टेक्स्ट पता है Ashoka को बताते हैं कि उन्होंने तो हजारों खून कर दिए अपने, मतलब सौ भाई को मार दिया ये वो, तो वो क्यों बताते पता है, वो बताना क्योंकि Ashoka बाद में बुद्धिज्म का जो प्रिंसिपल है नॉन वायलेंस का, उसे अडॉप्ट करेंगे, बुद्धिज्म से बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस होंगे, ठीक है। तो कुछ कुछ टेक्स्ट जो है वो ऐसा बताते हैं कि Ashoka बहुत खराब थे, कुछ टेक्स्ट बताते हैं शुरू से ही अच्छे थे और अच्छे होने के कारण ही उन्होंने ये ब्लडशेड देख के और अच्छे बन गए वो, ठीक है। तो वो डिबेट में मत जाओ, आप ऐसे समझो चीजों को कि आ, उन्होंने ये जब ब्लडशेड देखा तो उन्होंने बोलते यार लड़ाई वड़ाई सब मेरा मन उठ चुका है, बुद्धिज्म के जो प्रिंसिपल्स हैं नॉन वायलेंस ये सारी चीजें। अब देखना महाजनपद टाइम पीरियड में उस समय पे बुद्धिज्म फ्लरिश हो रहा था, ठीक है, और बाद में Ashoka ने उन बुद्धिस्ट प्रिंसिपल्स को, धम्मा को, ठीक है, Ashoka का धम्मा क्या है ये आप Next Video में पढ़ोगे, तो धर्म का जो प्रिंसिपल है उसे आगे बढ़ाया Ashoka ने, वो भी हम देखेंगे, जानेंगे, समझेंगे। तो ये सारी चीजें आ गई समझ में आपको, क्लियर है।
ये एक Ashoka के इंस्क्रिप्शन से जो मैसेज मिलता है जो कलिंग वॉर के बारे में उन्होंने क्या कहा, क्योंकि देखो इंस्क्रिप्शन मिला यानी Ashoka ने खुद लिखवाया है, तो वो समझते हैं हम क्या है ये। This is what Ashoka declared in one of his inscription. आपकी बुक में भी है ये बॉक्स, इसे पढ़ना। क्या है Ashoka बोलते हैं कि 8 साल बाद जब मैं रूलर बना, ठीक है, मैंने कलिंग को हराया, कलिंग को हराने के बाद में क्या मैंने सब कुछ कैप्चर कर दिया, लेकिन वहां पे जितनी जाने गई है, ठीक है, वो जाने जो गई है तो this filled me with sorrow, ठीक है, उसने मुझे दर्द से भर दिया, इतना खून खराबा सिर्फ, अ, टेरिटरी जीतने और हारने के लिए, ठीक है। व्हेनेवर वो फिर दर्शाते हैं कि इतना दुख क्यों हुआ, वो बोलते हैं जब भी कोई इंडिपेंडेंट लैंड पे हम कब्जा करते हैं, ठीक है, इंडिपेंडेंट लैंड पे आप जब कब्जा करोगे तो क्या होगा, लाखों लोगों की जानें जाती हैं, उसमें ब्राह्मण्स भी जाते हैं, उसमें मॉन्क्स की भी डेथ होती है, ठीक है, जो लोग क्या कर रहे हैं, धर्म का काम कर रहे हैं, आप उन लोगों को मार देते हो, ठीक। फिर वो क्या बोलते हैं, अ, Uh, people who are kind to their relatives and friends, to their slaves and servants die or lose their loved ones. तो हर इंसान को कहीं ना कहीं नुकसान होता है किसी ना किसी सेंस में, ठीक है। तो वॉर जो है, वॉर अल्टीमेट सोल्यूशन नहीं होना चाहिए, उसमें कितना खून खराबा होता है ये उस तरह से बताते हैं। That is why I am sad and I have decided to observe Dhamma and to teach others about it well, ठीक है। धम्मा मतलब क्या है, धर्म होता है, धम्मा यानी धर्म का पाथ। तो वो बुद्धिस्ट, अ, धम्मा जो है, ठीक है, बुद्धिज्म के हिसाब से जो धर्म है, वो बोलते हैं कि आज से इसीलिए मैंने तय किया कि अब मैं यही चीज खुद भी सीखूंगा, दूसरों को भी सिखाऊंगा, ठीक है। वो बोलते हैं कि I believe, uh, in winning people over through Dhamma is much better than conquering them through force. बोलते हैं कि लोगों के दिल पे राज करना धर्म से वो ज्यादा बेहतर है, ना कि उन्हें हम, uh, uh, क्या करें कि डरा धमका के उनके ऊपर कंकेस्ट करें थ्रू वॉर्स, ठीक है। तो उनका देखो किस तरह से माइंड और हार्ट दोनों क्या हो रहा है, 360 डिग्री टर्न ले रहा है, वो, uh, नॉन वायलेंस की तरफ जा रहा है, ठीक है। I am inscribing this message, और वो ये इंस्क्रिप्शन से मिला है हमें सब कुछ। तो इस इंस्क्रिप्शन पे उन्होंने सारा सब कुछ इंस्क्राइब क्यों करवाया पता है, सब कुछ क्यों लिखवाया है, ताकि वो ये चाहते हैं कि मेरे बाद जो मेरे बेटे मेरे पोते आए वो भी इस मैसेज को पढ़ें, ध्यान में रखें, ठीक है, वो वॉर से पहले धम्मा के प्रिंसिपल को अडॉप्ट करें। तो इस तरह से हमें पता चलता है कि Ashoka क्यों एक यूनिक रूलर है, कलिंग वॉर से कैसे मौर्यन एम्पायर में, ठीक है, इंडियन हिस्ट्री में Ashoka की लाइफ में चेंज आता है, बुद्धिज्म में चेंज आता है, ठीक है। इसके बाद में बुद्धिज्म के प्रिंसिपल को फिर वो फैलाएंगे, प्रचार करेंगे, ठीक है। Ashoka का धम्मा क्या है वो मैं आपको Next Video में, नेक्स्ट टॉपिक जो है हमारा उसमें हम डिस्कस करने वाले हैं। आशा करता हूं यहां तक चीजें समझ में आई है। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. Magnet Brains पर इसी तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। जी हाँ, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए magnet brains के बारे में। मिलते हैं Next Video में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. This is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे what was Ashoka's Dhamma. इस टॉपिक को हम पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। कनेक्ट करते हैं। पहले मैंने आपको यह बताया कि Ashoka जो है, ठीक है, मौर्यन एम्पायर के एक इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट रूलर रहे।
अब उनके टाइम पीरियड में क्या होता है, मौर्यन एम्पायर एक्सपैंड होता है, मौर्यन एम्पायर एक्सपैंड होता है और साथ ही साथ में एक अलग तरह से एक्सपैंड होता है। जो पूरी की पूरी आइडियोलॉजी है, जो पूरी की पूरी फिलोसफी है मौर्यन एम्पायर की, जो सोचने का करने का तरीका था वो बदल जाता है, और खास करके कब से, कलिंग वॉर के बाद से। तो अब हम ये देखने वाले हैं, मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया भी था कि कलिंग वॉर के बाद से क्या होता है, Ashoka जो है तो he gave up the war, ठीक है, चैप्टर से रिलेट कर लिया ना, the emperor who gave up war. तो Ashoka ने देखा कि कितना ब्लडशेड हुआ, कितनी जानें गई हैं, ठीक है, कितना नुकसान हुआ, तो उन्होंने बोल दिया कि आज से मैं लड़ाई का त्याग करता हूं। अब लड़ाई नहीं करेंगे तो क्या करेंगे? उन्होंने बोला मैं धर्म का प्रचार करूंगा, मैं बुद्धिस्ट धम्मा को फैलाऊंगा। अब देखो धम्मा और धर्म, इसमें कंफ्यूज मत होना। धम्मा इज धर्म इन प्राकृत, जो प्राकृत भाषा मैंने आपको बताया ना कि प्राकृत लैंग्वेज का यूज किया था, ठीक है, इंस्क्रिप्शंस वगैरह पे लिखवाने के लिए, तो उस प्राकृत लैंग्वेज में धर्म को धम्मा कहा जाता है। तो अब मैं धर्म बोलूं या धम्मा बोलूं आप समझ जाना, क्योंकि आपको प्राकृत ना आपको आती ना मुझे आती, लेकिन हमें हिंदी आती है तो हम उस हिसाब से रिलेट कर लेंगे, ठीक है। अब देखो क्या है, Ashoka's Dhamma did not involve worship of God, performance of sacrifice. अब यहां पे आप देखोगे कल्चरल कंटिन्यूटी जो है उसको ब्रेक मिल रहा है। एक क्या होता है, वैदिक पीरियड देख लो, महाजनपद देख लो, तो वहां पे क्या है कि मेन स्ट्रीम सोसाइटी जो थी, मेन स्ट्रीम सोसाइटी रिचुअलिस्टिक थी बहुत ज्यादा, ठीक है। रिचुअलिस्टिक कैसी थी कि सेक्रीफाइस परफॉर्म करना है, ये देवी को पूजना है, वो देवता को पूजना है। Ashoka ने क्या बोला, Ashoka ने सिंपल सी चीज बोली कि हमें धम्मा को फॉलो करना है, जो मटेरियलिस्टिक रिचुअलिस्टिक कर्मकांड है उसे नहीं करना है हमें, ठीक है। तो inspired by the teaching of Buddha, उन्होंने बोला कि जो प्रिंसिपल जिसमें हम इंटरनल इंजीनियरिंग कर सके, अंदर से बदलाव ला सके हम हमारे अंदर, वो चीज करेंगे हम, ठीक है। हम अपने अंदर अंदर से बदलाव लाने का प्रयास करेंगे। भगवान को वर्शिप करना, सेक्रीफाइस परफॉर्म करना, जो दिखता है ना कर्मकांड जो होता है कि ऐसा करो, इस हाथ से मंत्र चढ़ाओ उस हाथ से, उन्होंने बोला ये रिचुअल्स में मत घुसना आप, ठीक है। इस तरह से उन्होंने बोला। उन्होंने बोला क्या कि हम बुद्धा की जो टीचिंग है, मतलब वो बुद्धिस्ट कह सकते हैं फॉलोअर थे, बुद्धिज्म के फॉलोअर थे, ठीक है। तो उन्होंने he was inspired by the teaching of Buddha, ठीक। अब क्या होता है, एक और समस्या थी जो उन्हें बहुत परेशान करती थी। He felt that just as a father tries to teach his children, he had a duty to instruct his subject. Subjects मतलब क्या है कि जो प्रजा है, ठीक है। तो Ashoka क्या बोलते हैं कि जिस तरह से एक पिता अपने बच्चों को सिखाता है ना, आपके पेरेंट्स जैसे आपको बताते होंगे क्या कि बेटा ये सही है, ये गलत है, ये मत करो, इससे नुकसान है, इससे फायदा है, तो वो भी यही कहते हैं कि he felt that just as a father tries to teach his children, he had a duty to instruct his subjects. उनका भी ये कर्तव्य होता है, बनता है Ashoka का, कि वो अपनी प्रजा को भी सिखाएं एक पिता की तरह। क्यों सिखाना पड़ेगा, क्या समस्या थी, वाई, ठीक है। सवाल ये उठता है कि आखिर सिखाना क्यों है। तो देखो यहां पे क्या है, there were a number of problems that troubled him, ठीक है। Ashoka जब पावर में आते हैं तो वो देखते हैं कि वहां पे बहुत सारी समस्याएं जो उन्हें परेशान कर रही थी, जो उन्हें आ, कह सकते हैं टेंशन दे रही थी। तो there were number of problems that troubled him. क्या परेशानियां थी देखो, तो people in empire follow different religion, लोग अलग अलग धर्म, कोई जैनिज्म फॉलो कर रहा है, कोई बुद्धिज्म, कोई हिंदुइज्म, कोई कुछ, तो अलग अलग धर्म को लोग फॉलो कर रहे हैं।
अब जब अलग-अलग धर्म को फॉलो कर रहे तो उसके चलते क्या है, वो आपस में एक दूसरे के धर्म को क्रिटिसाइज करते थे, मेरा धर्म ये है, तुम्हारा धर्म ये है, तो हम एक दूसरे से अलग है, आपस में लड़ते थे, ये समस्याएँ होती थी, ठीक है। तो there were a number of problems that troubled him. उसमें से एक क्या है कि people in the empire followed different religions, ठीक है। एनिमल्स वर सैक्रिफाइस्ड, बलि दी जाती थी, और उन्होंने यही बोला कि ये सेक्रीफाइस, आप बेजुबान, अम, एक जानवर की गला काट देते हो, ठीक है, बलि के नाम पे, रिचुअल्स के नाम पे, तो बोलते कि ये गलत है, ठीक है। These all things were, uh, troubling him, ठीक है, इन सारी चीजों से वो परेशान थे। एनिमल्स का जो सेक्रीफाइस होता था, ठीक। Slaves and servants were ill treated. अब मान लो क्या मैं मास्टर हूँ, ठीक है, पढ़ाने वाला मास्टर नहीं, मतलब मेरे अंदर एक गुलाम है तो मैं उसका मालिक हो गया। तो अब क्या होता था कि जो स्लेव्स होते थे, सर्वेंट्स होते थे, जो मतलब जिनकी पोजीशन को नीचे माना जाता था, उन लोगों को क्या किया जाता था, इल ट्रीटेड, ठीक है। इल ट्रीटेड मतलब क्या, उनके साथ में सही व्यवहार नहीं किया जाता था, उन्हें परेशान किया जाता था। इन सारी चीजों से Ashoka परेशान थे। और भी कुछ समस्याएँ थी। There were quarrel in families and amongst neighbours, आपस में परिवार में लड़ रहे हैं लोग, ठीक है, भाई भाई लड़ रहे हैं, नेबर्स के साथ में अड़ोसी पड़ोसी लड़ रहे हैं। तो इन सारी, ये जितने भी दुख दर्द थे ना समाज के, वो बहुत परेशान कर रहे थे अशोक को। तो अशोक ने क्या बोला कि जैसे पिता अपने बच्चों को सिखाते हैं, वैसे ही राजा का भी एक कर्तव्य बनता है कि वो अपनी प्रजा को सिखाए। इस, इस आइडिया के साथ में अशोक क्या करते हैं, therefore Ashoka, uh, felt it was his duty to solve these problems, ठीक है। अशोक ने यह तय किया कि ये मेरी जवाबदारी बनती, मेरा कर्तव्य बनता है कि मैं इन समस्याओं का समाधान दूँ, ठीक है, इन, इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करूँ, ठीक है। So what did he do, ठीक है, उन्होंने क्या किया, हाउ, और मतलब क्या किया, कैसे किया, इन परेशानियों को उन्होंने जब बोल दिया कि मैं सुलझाऊँगा, ठीक है, I will solve these problems, तो what did he do, तो steps taken by Ashoka to solve the problems. What were the steps taken by Ashoka to solve the problem? Let, uh, let us have a look on that, ठीक है। Ashoka ने क्या क्या किया, he appointed officials known as Dhamma Mahatma, ठीक है, Dhamma Mahatma who went from place to place teaching people about Dhamma. आज क्या होता है, आज मुझे जो मतलब मुझे सिक्स क्लास के हिस्ट्री जैसा आपको पढ़ाना है, मुझे पढ़ाते आती है, तो मैं वीडियो बना के आपको दे दूँगा। आप कहीं पे भी बैठे हो, आप कश्मीर में बैठे हो, केरला में बैठे हो, अरुणाचल प्रदेश में बैठे हो, गुजरात में बैठे हो, सभी जगह आप पढ़ सकते हो। अमेरिका में बैठे हो तो भी पढ़ लोगे आप, ठीक है, आप पढ़ सकते हो। लेकिन पहले ऐसा यूट्यूब तो था नहीं। तो अब जो आइडिया था धम्मा का, बुद्धिस्ट प्रिंसिपल जो था, उसे एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना है तो कैसे पहुंचाओगे आप, ठीक है। तो ही appointed officials known as Dhamma Mahatma. तो उन्होंने धम्म महात्मा, अ, मतलब ऑफिशियल्स को अपॉइंट किया जिन्हें धम्म महात्मा कहा गया। और उन ऑफिशियल का काम क्या होता था, वो they went to place, went from place to place, एक जगह से दूसरी जगह गए, दूसरी जगह से तीसरी जगह गए। और ये घूमते क्यों थे, तो ये इसलिए जाते थे एक जगह से दूसरी जगह ताकि लोगों को बुद्धिस्ट धम्मा, धर्म के जो प्रिंसिपल्स हैं, नॉन वायलेंस जो है, ठीक है, बीइंग गुड, ठीक है, राइटियसनेस, मतलब आप सही काम करो, वो चीज सिखाने के लिए ऑफिशियल्स को अपॉइंट करा। क्यों? समस्याएँ थी, इन समस्याओं से परेशान थे। अब परेशानी का समाधान, therefore Ashoka felt that his duty to solve these problems. तो अब उन्होंने अपनी जवाबदारी को कैसे निभाना चालू किया, तो उन्होंने लोगों को अपॉइंट किया जो धम्म का प्रिंसिपल लोगों तक पहुंचाएंगे, ठीक है, आम जनता तक पहुंचाएंगे। Ashoka got his name inscribed on rocks and pillars, instructing his officials to read his message to those who could not read it themselves. अभी जो धम्म महात्मा थे तो इंस्क्रिप्शंस पे Ashoka ने अपने नाम से अपने सिग्नेचर के साथ में एक मैसेज लिखवाया, ठीक है। उस मैसेज को, मैसेज में क्या होता था, वो अच्छी बातें बताते थे कि आपको ये करना है, ये नहीं करना है। उस इंस्क्रिप्शन को फिर लोगों तक जा जाके पढ़ पढ़ के सुनाया जाता था। जो लोग नहीं पढ़ सकते थे उनके लिए ऑफिशियल्स अपॉइंट किए जाते थे कि एक ओरेटर रहेगा, वो पढ़ के सुन के बोल के बताएगा कि ये ये लिखा है, आपके जो राजा हैं, आपके जो सम्राट हैं, वो ये चाहते हैं आपसे, ठीक है। He built roads, dug wells and built rest house. अब उन्होंने क्या काम किया, उन्होंने लड़ना नहीं है हमें, ठीक है, लड़ाई तो छोड़ दी थी ना। उन्होंने रोड्स बनाए, कुएं बनाए ताकि क्या हो, जो राहगीर है उसे जाने में आसानी रहे एक जगह से दूसरी जगह। कुएं बनवाए ताकि आप प्यासे को पानी मिल सके, ठीक है। He built rest houses. अब जो आप ट्रैवल करता है इंसान तो उसके लिए रेस्ट हाउस बना दे कि आप आराम से घर में बैठ के क्या कर सको, मतलब किसी मतलब सफर पे आराम कर सको एक रेस्ट हाउस में। तो ये सारी चीजें करी। He arrange for medical treatment for both human beings and animals. देखो यहां पे उनकी ग्रेटनेस, Ashoka the great क्यों कहा जाता है? इंसान महान कब बनता है? इंसान अपने कर्मों से महान बनता है, ठीक है। इंसान ऐसा नहीं कि बहुत बड़ा एम्पायर, बहुत बड़ा एम्पायर तो औरंगजेब का भी था, लेकिन औरंगजेब the great कहोगे क्या? कभी नहीं कहोगे, ठीक है। लेकिन Ashoka को आप Ashoka the great क्यों कह रहे हो? क्योंकि उन्होंने काम ऐसे किए, मेडिकल ट्रीटमेंट ह्यूमन बींग्स को दिया, ठीक है, समझ में आ रहा चलो ह्यूमन बींग परेशान है, साथ ही साथ उन्होंने एनिमल्स के लिए भी अरेंजमेंट किया, ठीक है। तो ये सारे काम जब उन्होंने दुख दर्द देखा समाज का, उस दुख दर्द को राजा होने की हैसियत से क्या क्या सुलझाने का प्रयास किया उन्होंने, ठीक है। ये आ गया समझ में। और यही उनके धम्मा के प्रिंसिपल थे। What was Ashok Dhamma? Clear हुआ? अशोक के हिसाब से धर्म क्या था? अशोक के हिसाब से धर्म ये सारी चीजें थी। यही जो आइडिया है तो सिर्फ इंडिया तक सीमित नहीं रखा उन्होंने। Ashoka, Ashoka sent messengers to spread idea about Dhamma to other lands such as Syria, Egypt, Greece, Sri Lanka, ठीक है। ग्रीस तो जैसे उनके पिताजी दादाजी जो थे तो दादाजी की ससुराल थी वहां पे, ठीक है। हेलेना के बारे में बताया था मैंने पिछले वीडियो में। तो उस तरह से उन्होंने अलग अलग जगह, श्रीलंका में बुद्धिज्म है तो Ashoka के टाइम पीरियड में फैला, चाइना, जापान, आज जहां आप देखते हो कि हाँ बुद्धिज्म यहीं पर है तो वो इंडिया से ही गया है, ठीक है। We should be proud of our country कि हमारी, हमारे देश ने, ये जो पुण्य भूमि है हमारी, यहां से कितने सारे धर्म कहां कहां तक गए हैं, ठीक है। ये हुआ, आ गया समझ में। अब जैसे Ashoka का धम्मा जो है तो और क्या बताते हैं कि क्या धर्म होना चाहिए, ये आपकी बुक में जो बॉक्स दिया गया है, ठीक है, वो अपने सब्जेक्ट को क्या आ, किस तरह की एडवाइस देना चाहते हैं वो पढ़ना, जानना, समझना। देखो, ठीक है, आपकी बुक में भी है बॉक्स, अगर यहाँ क्लियर ना हो तो देखना उसे, क्लियर है। तो वो बोलते हैं कि लोग कितने कर्मकांडी होते हैं, मतलब रिचुअल्स परफॉर्म करते हैं, जब बेटे की शादी होती है, बेटा पैदा होता है, बेटा मरता है, हर समय पे आप कुछ ना कुछ रिचुअल्स परफॉर्म करते हैं। Ashoka क्या बोलते हैं कि सारे गलत हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, these rituals are not useful, किसी काम के नहीं है। इसकी जगह आप क्या करो, इसकी जगह आप कुछ और चीजें करो। जैसे क्या करो, इसकी जगह आपको ऐसा नहीं कि आपको ऐसे तिलक लगाना है या फिर आपको ऐसे टोपी लगाना है, ये सब मत करो। आप आप क्या करो, there are being gentle with slaves and servants, respecting one's elder. आप स्लेव्स को इल ट्रीट कर रहे हो, मतलब आप उसके साथ में अच्छा व्यवहार नहीं कर रहे हो, उसका दिल दुखा रहे हो और आप बोल रहे हो कि आप बहुत पूजा पाठ करते हो, वो गलत है। उन्होंने बोला कि अपने स्लेव्स के साथ, अपने सर्वेंट्स के साथ में अच्छा व्यवहार करो, एल्डर्स की रिस्पेक्ट करो, treating all creatures with compassion, हर चाहे वो इंसान हो, चाहे पक्षी हो, चाहे जानवर हो, कुछ भी एक छोटी सी चींटी भी हो, उसको कंपैशन के साथ देखो, ठीक है, उसको प्रेम की भावना से देखो। ये सारी चीजें करने को बोलते हैं। Giving gift to Brahmins and monks, तो उन्होंने बोला ब्राह्मण्स और मॉन्क्स जो समाज के उत्थान के लिए सब कुछ छोड़ के त्याग करके आपके लिए तपस्या करते हैं, उन्हें गिफ्ट दो, ठीक है। तो ये सारी चीजों करने की, ये सारी चीजों को करने की बात करते हैं Ashoka अपने धम्मा में। It is both wrong to praise one's own religion और क्रिटिसाइज अनदर, ठीक है। बोलते हैं कि अपने धर्म की खूब वाहवाही मत करो और दूसरे के धर्म को क्रिटिसाइज मत करो, क्योंकि सारे धर्म अल्टीमेटली क्या सिखाते हैं, ठीक है, मानवता सिखाते हैं। Each one should respect others religion, हमें दूसरों के धर्म को क्या करना होगा, रिस्पेक्ट करनी होगी, ठीक है। तो ये देखो कितने ग्रेट आइडियाज हैं, ठीक है। Therefore one should try to understand the main ideas of another's religion and respect. हर धर्म अच्छी चीज सिखाता है और हमें और हर धर्म में से अच्छी चीज सीखना चाहिए, ये Ashoka कहते हैं। अब आप जैसे देखोगे ना, मौर्यन एम्पायर या फिर Ashoka के टाइम पीरियड से आज हमारी जो पॉलिटी चलती है, हमारी कंट्री इंडिपेंडेंस के बाद भी Ashoka की टीचिंग्स को नहीं भूली, हम उसे आज भी प्रेज करते हैं। कहां? तो मैंने आपको बताया जो हमारा नेशनल एम्बलम है उसमें क्या है, लॉयन कैपिटल, जो अशोक पिलर के ऊपर Ashoka के द्वारा जो पिलर बनाया गया था सारनाथ, वहां से हमने लिया है, ठीक है। बहुत सारी टीचिंग्स जो हमने Ashoka से ली है। हमारा जैसे सत्यमेव जयते, वो उपनिषद जो है तो वो भी कहीं ना कहीं सत्यमेव जयते मतलब Ashoka के टाइम पीरियड से नहीं है, लेकिन आपको दर्शाता है चीजें, ठीक है, कि ये जो टाइम पीरियड रहा था महाजनपद वाला, ठीक है, जो अर्ली टेक्स्ट रहे थे, ये जो मौर्यन एम्पायर रहा था, ये कहीं ना कहीं हमारी इंडियन पॉलिटी में इंडिपेंडेंस के बाद भी बहुत सिग्निफिकेंट रोल प्ले करता है, ठीक। यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, Pandit Jawaharlal Nehru the first prime minister of India wrote his edicts, ठीक है, his edicts मतलब इंस्ट्रक्शन जो उन्होंने इंस्क्रिप्शन में दिए ना, जो उन्होंने बोला, तो वो बताते हैं his edicts मतलब Ashoka की, his edicts instruction still speak to us in a language we can understand, ठीक है, मतलब ये लिखा हुआ किस भाषा में था, जैसे आप देखेंगे प्राकृत में, समझ नहीं आ रहा हमें, लेकिन जवाहरलाल नेहरू बताते हैं कि वो जो इंस्ट्रक्शन है वो आज भी हमें बताते हैं, सुनाते हैं, सिखाते हैं, language we can understand and we can still learn much from them, ठीक है। तो उनके इन एडिक्ट से, उनके इन ऑर्डर से आप आज भी बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो हमारे लीडर्स ने एक्सेप्ट किया उस चीज को, क्लियर हुआ, ठीक है। Identify the parts of Ashoka, ये आप आगे देखोगे कि कहां कहां Ashoka के एडिक्ट्स मिले, ये सारी चीजें क्लियर है। तो ये दो चीजें और इंपॉर्टेंट है, बॉक्स में है, इसे भी पढ़ लो, समझ लो क्या है। तो जैसे रामपुरवा बुल, बिहार में रामपुरवा है, वहां पर आपको एक ऐसा पिलर मिलता है, ठीक है, इस पिलर, पिलर को प्रिजर्व करके आज भी रखा गया है, ठीक है। तो ये क्या है, look at the fine finely polished stone sculpture, ये स्टोन स्कल्पचर है, मतलब पत्थर से एक स्कल्पचर बनाया गया, बुल बनाया गया, बुल स्ट्रेंथ को, हार्ड वर्क को सिंबलाइज करता है। आप देखोगे तो जो अशोक एम्बलम है वहां पे भी आपको बुल देखने को मिलेगा, ठीक है, जो लॉयन कैपिटल है ना सारनाथ में, वहां पे भी आपको नीचे बुल देखने को मिलेगा। तो यहां पे आपको क्या देखना है कि देखो कितना बारीकी से उसे बनाया गया, एकदम नेचुरल लग रहा है, उसमें जो तराशा गया उसे बहुत अच्छी तरह से बनाया गया है। तो ये आर्ट एंड कल्चर के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक, कहां पे है ध्यान रखना, नामरूप बुल जो है तो रामपुरवा, सॉरी रामपुरवा बुल जो है तो ये बिहार में है, Rampurva Bihar, and now has been placed in Rashtrapati Bhavan, Bihar में मिला था, ठीक है, अब इसे राष्ट्रपति भवन में रखा है। It is an example of the skill of the sculpture of that time. उस समय पे कितने आर्टिस्टिक लोग हुआ करते थे, उस चीज का एक एग्जाम्पल है ये। क्लियर। अब जैसे मैंने आपको लैंग्वेज की बात करी तो लैंग्वेज की बात से भी समझ लो कि लैंग्वेज एक अलग चीज होती है, प्राकृतिक लैंग्वेज होगी, स्क्रिप्ट मतलब लिखने का तरीका जो रहता है ना, स्क्रिप्ट यानी जो फॉन्ट और जो लेटर्स होते हैं वो। तो क्या होता है कि पहले जैसे ब्राह्मणी स्क्रिप्ट चलती थी, ये ब्राह्मणी स्क्रिप्ट, ये ए लिखा हुआ है, अ लिखा हुआ है सब में, ए जो है ए को सिंबलाइज, ब्राह्मणी में ए ऐसा लिखा जाता है, ब्राह्मणी से फिर देवनागरी मतलब हिंदी जो है वो निकल गई उसमें अ, फिर ये बंगाली, मलयालम, तमिल, तो ये कहीं ना कहीं सारी लैंग्वेजेस जो है तो अर्ली लैंग्वेज जो है अर्ली ब्राह्मणी इसी, इसी से इवॉल्व हुई है, ठीक है। तो ब्राह्मणी स्क्रिप्ट के बारे में बताया गया है। The most modern Indian script have developed from the Brahmi script over hundreds of years, ठीक है। Here you can see letter A written in different scripts. तो स्क्रिप्ट्स मतलब जो लेटर फॉन्ट, जो भाषा का रिटन फॉर्मेट होता है उसे स्क्रिप्ट कहा जाता है। ब्राह्मणी से फिर बहुत सारी लैंग्वेजेस और भी डेवलप होती है। क्लियर हुआ ये? सो uh, इसी के साथ हमारा चैप्टर कंप्लीट होता है। आशा करता हूं आपको मजा आया इस चैप्टर में, मजेदार चैप्टर था, बहुत सारी नई चीजें आपको जानने को मिली होगी। तो आप अगर हिस्ट्री की बात करते हो तो देखो हमारी गाड़ी कहां तक चलते चलते आगे, एक बार रिकैप करते हैं। आपने टू मिलियन ईयर अगो से जब हम क्या था स्टोन एज में थे, वहां से देखते आए हैं कि कैसे कैसे धीरे धीरे इवॉल्व होते आई ये चीजें, ठीक है। वहां से हम क्या हुआ, थोड़ा सेटल्ड कल्टीवेटर, सेटल्ड कल्टीवेटर के बाद में कहीं कहीं सिविलाइजेशन आई, सिविलाइजेशन खत्म हो गई, फिर से सिविलाइजेशन बनना चालू हुई, जना, जनपदा, महाजनपदा, महाजनपदा से आप एम्पायर बन गए, मौर्यन एम्पायर। ये पॉलिटिकल फॉर्मेट बताया मैंने आपको, ठीक है। अब इस पॉलिटिकल फॉर्मेट में एक चैप्टर बीच में हमने जैनिज्म बुद्धिज्म वाला पढ़ा था, न्यू क्वेश्चंस न्यू आइडियाज वाला, ठीक है, कि सोसाइटी इंटेलेक्चुअली कैसे डेवलप हो रही थी वो भी बताया मैंने आपको। अब आप आगे देखोगे और क्या टेक्निकल एंड पे चेंज आ रहे हैं, ये आप नेक्स्ट चैप्टर से पढ़ोगे। नेक्स्ट चैप्टर पढ़ने से पहले हम एनसीईआरटी सोल्यूशन डिस्कस करेंगे Next Video में, ठीक है। तो Next Video में मिलते हैं हम एनसीईआरटी सोल्यूशन के साथ। आशा करता हूं यहां तक चीजें समझ में आई है। चैप्टर हमारा कंप्लीट हुआ, कैसा लगा बताना कमेंट सेक्शन में। क्लियर? मिलते हैं Next Video में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम एनसीईआरटी सोल्यूशन डिस्कस करने वाले हैं। किस चैप्टर के? तो जिस चैप्टर को थ्योरी पार्ट पर आप कंप्लीट कर चुके हो, क्लास सिक्स हिस्ट्री का चैप्टर, चैप्टर है आपका प्यारा सा Ashoka the emperor who gave up war, ठीक है। तो वो एम्परर जिसने लड़ाई छोड़ दी, क्यों छोड़ी, क्या कैसी कहानी थी, वो सब कुछ हम पढ़ चुके हैं पिछले वीडियो तक। थ्योरी पार्ट पे चैप्टर हमारा पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है। अब हम इस चैप्टर से जो एनसीईआरटी क्वेश्चन है, क्वेश्चन आपकी बुक में भी है, मेरे पास भी है, लेकिन मेरे पास सोल्यूशन है जो आपके पास नहीं है, ठीक है। तो उन सोल्यूशन को हम क्या करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं, सारे क्वेश्चंस के आंसर्स को हम देखने वाले हैं। फाइन। तो देखो क्या क्या है यहाँ पे, आपको ट्रू फॉल्स भी मिल जाएंगे, फिलअप्स भी मिल जाएंगे, ठीक है, और कुछ क्वेश्चंस भी हैं। तो इन सारी चीजों को हम कंप्लीट करने वाले हैं यहाँ पे। क्लियर? तो पहला क्वेश्चन क्या है, Make a list of the occupations of people who lived within the Mauryan Empire. Mauryan Empire में बहुत सारे लोग रहते थे, ऐसा नहीं है ना कि साम्राज्य है तो सिर्फ सम्राट रहेंगे और उनकी वाइफ उनके बच्चे रहेंगे, और भी आम जनता रहती थी। तो जो आम जनता थी वो किस ऑक्यूपेशन को फॉलो करती थी, मतलब क्या काम करती थी, वो बताना है। अब आपने पूरा चैप्टर पढ़ा तो आपको समझ में आ गया कि हाँ लोग ये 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 काम करते थे, ठीक, क्या क्या काम करते थे। तो the different occupations followed by the people were क्या क्या। पहला फार्मिंग, लोग खेती करते थे, दिखती बात है। मैंने आपको बताया है कि इंडियन सोसाइटी, इंडियन सोसाइटी क्या वर्ल्ड की किसी भी सोसाइटी में चले जाओ, इनिशियल लेवल पे हमेशा एग्रीरियन सोसाइटी ही रही है, सब खेती से ही जुड़े हुए रहते थे। क्यों? क्योंकि खेती सीधे सीधे आपका जीवन का क्या एक मतलब कह सकते हैं एक बेसिक पायदान है, जिससे आप क्या कर सकते हो, एक बेसिक स्टेप है जहां पे आप अगर खेती नहीं करोगे तो खाओगे क्या, खाओगे नहीं तो जियोगे कैसे, ठीक है। तो लोग क्या करते थे, फार्मिंग, फार्मिंग के बाद में पेस्टोरल फार्मिंग। पेस्टोरल फार्मिंग मतलब क्या है कि जानवरों को पाल के रखते थे, ठीक है, एनिमल प्रोडक्ट्स जो रहते थे तो घी, दूध, इन सारी चीजों से भी अपना जीवन यापन करते थे। तो पेस्टोरल फार्मिंग, कारपेंट्री, मैसनरी, ठीक है। अब आपने देखा होगा फोर्ट्स बनाए जाते थे, लकड़ी का इस्तेमाल किया जाता था, तो कारपेंटर्स भी थे, ठीक है। मैसनरी तो अब ईंट मिट्टी का काम करने वाले लोग भी थे, ठीक। गवर्नमेंट ऑफिशियल, अब वो पूरा एम्पायर जो तो उसमें एडमिनिस्ट्रेशन के लिए गवर्नमेंट ऑफिशियल्स भी लगते थे, तो कुछ लोग गवर्नमेंट ऑफिशियल होते थे। And many people were employed in royal army. और अब क्योंकि साम्राज्य है, ठीक है, एक एम्पायर है इतना बड़ा, तो उस एम्पायर को दूसरे एम्पायर के ऊपर हमला करना है, दूसरे एम्पायर के हमले से बचना है, तो इसके चलते क्या है, रॉयल आर्मी की भी जरूरत पड़ती थी। तो ये सारी आपने जो देखी ये ऑक्यूपेशंस हुआ करती थी मौर्यन एम्पायर में। क्लियर हुआ? चलो आगे देखिए अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है complete the following sentences, fill ups है आपके पास यहाँ पे, ठीक है। पहला क्वेश्चन क्या है, अब देखो चैप्टर पढ़ा है ना आपने, तो आपको क्या करना है, उधर से अपने तरफ से आंसर मन में देना है, ठीक है। मुझे सुनाई नहीं देगा लेकिन आपको आंसर अपने मन में देना होगा। फिलअप से तो मेरे आंसर बताने से पहले आपके मन में आंसर आ जाना चाहिए। क्लियर है? देखो officials collected dash from the area under the direct control of the ruler. जो एरिया डायरेक्ट कंट्रोल में रहता था रूलर के, जो एम्पायर था, तो ऑफिशियल्स वहां से क्या कलेक्ट करते थे? कद्दू नहीं, ठीक है, टैक्स कलेक्ट करते थे ना, तो टैक्सेस लिखना है। Taxes were being collected by the from the area under the control of the ruler. फिर क्या है, रॉयल प्रिंस, ठीक है, royal princes often went to provinces as. अब मैंने आपको बताया था कि जो मेन सेंटर था पाटलिपुत्र, वहां से तो खुद एम्परर रूल करता था, लेकिन और भी इंपॉर्टेंट सेंटर थे जैसे तक्षशिला हो गया, जैसे उज्जैन हो गया। तो यहां पे क्या किया जाता था, जो राजा थे, ठीक है, राजा अपने बेटों को क्या कर देते थे, पहुंचा देते थे कि आप जाओ, आप इन प्रोविंस पे, इस एरिया पे क्या करना, उन सब सेंटर्स पे गवर्नर बन के जाना, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, गवर्नर।
गवर्नर्स, ठीक, ये लिखते चलना आप आपकी बुक में। क्या है फिर अगला, the Mauryan rulers try to control dash and dash which were important for transport. Mauryan rulers थे वो किन चीजों को कंट्रोल करते थे जो ट्रांसपोर्टेशन के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट होता था, तो रोड्स को कंट्रोल करते थे वो, ठीक, रोड्स, रोड्स के साथ साथ में एक और चीज, लेफ्टी हूं तो इधर से लिखना आसान रहता है, ठीक है, roads and rivers, rivers, roads और रिवर्स को कंट्रोल किया जाता था ताकि क्या हो, ताकि आप जो एरियाज हैं, एरियाज अदर देन सेंटर, जो सेंटर कैपिटल्स थे, सब कैपिटल्स थे, उसके अलावा भी जो एरिया उसे भी कंट्रोल कर सको। अगला question, people in forested regions provided the Mauryan officials with dash. अब आपको यह भी पता है कि एम्पायर में कुछ सेंटर्स थे, कुछ ऐसा एरिया था जो सेंटर से दूर था, और जंगल, ठीक है, जंगल भी था, फॉरेस्टेड ट्रैक्स भी थे। तो जहां जंगलों में जो लोग रहते थे वो इंडिपेंडेंट तरह से रहते थे, लेकिन फिर भी वो राजा को कुछ देते थे। क्या देते थे राजा को? तो वो लोग राजा को, they were, they people in forested region provided the Mauryan officials with, आपने क्या पढ़ा था, एलिफेंट्स प्रोवाइड करते थे, टिम्बर, ठीक है, हनी, वैक्स। तो इसमें से आप एक दो चीजें कुछ भी लिख सकते हो। तो हम जैसे लिख देते हैं क्या, टिम्बर्स, ठीक है, टिम्बर्स प्रोवाइड करते थे, ठीक है, ये टिम्बर्स। टिम्बर्स के बाद में और क्या प्रोवाइड किया जाता था, तो हम लिख सकते हैं हनी, शहद, ठीक है, जंगलों में बहुत बड़े बड़े क्या बोल सकते हैं हनी बीज होते थे, तो वहां से जो शहद मिलता था उस शहद को राजा को आ, कह सकते हैं टैक्स के फॉर्म में या फिर ट्रिब्यूट के फॉर्म में दे देते थे। हनी, ठीक है, हनी के बाद में आप वैक्स भी लिख सकते हो एक, क्लियर। तो ये सारी चीजें आ गया समझ में। तो ये आपके फिलअप्स लिख दिए, कंप्लीट the following sentence आपके यहाँ पे कंप्लीट हो गए। तो ये सारे आंसर्स आपको लिखना रहेंगे, आशा करता हूं आपने लिख लिए हैं। तो अब हम आगे बढ़ते हैं, इसे हम क्या कर देते हैं, इरेज कर देते हैं, क्लियर। तो अब देखो अगली चीज और क्या है, अगली इंपॉर्टेंट चीज को अगर आप देखोगे, अब आता है ट्रू फॉल्स। ट्रू फॉल्स वाले क्वेश्चन है, कंसेप्ट वही रहेगा, आपको मन में आंसर अपने मन में क्या देना है, पहले आंसर देना फटाफट। क्या है, Ujjain was the gateway to north west, true या फॉल्स सिर्फ इतना बताओ। उज्जैन कहां है सबसे पहले ये देखो। अब आपने देखा इंडिया, इंडिया में यहां उज्जैन था, ये पूरा मौर्यन एम्पायर था, तो उज्जैन क्या नॉर्थ वेस्ट तो इधर होता है, तो नॉर्थ वेस्ट में जाने का रास्ता था नहीं, बिल्कुल नहीं। नॉर्थ वेस्ट में जाने के लिए तो तक्षशिला, तक्षशिला यहां पे था। उज्जैन तो क्या था, नॉर्थ और साउथ को कनेक्ट करता था ना। तो ये जो स्टेटमेंट लिखा है, ठीक है, इरेज कर देने दो पहले इसे। ये जो स्टेटमेंट लिखा है ये क्या है, ये स्टेटमेंट गलत है, तो इसमें हम क्या लिखेंगे, फॉल्स लिखेंगे। आ गया समझ में? तो ये फॉल्स हो गया। Ujjain is the gateway to north to south, north से साउथ जाने के लिए वो इस्तेमाल किया जाता है, तो इससे फॉल्स लिख देते हैं हम। अगला देखो क्या है, Chandragupta idea were written down in the Arthashastra. अब अर्थशास्त्र किताब है जिससे हमें पता चलता है क्या कि कैसा मौर्यन एम्पायर था। किसने लिखी थी, कौटिल्य ने। कौटिल्य ने लिखी तो आइडिया किसके होंगे, कौटिल्य के होंगे। आंसर सही है, मतलब ये स्टेटमेंट सही है, गलत है, गलत है, गलत है तो क्या लिखेंगे, फॉल्स। सिंपल सी चीज है, ठीक है, तो ये फॉल्स हो गया। अब ये सोचना अपने मन में, Kalinga was the ancient name of Bengal.
बंगाल का पुराना नाम कलिंग था क्या? ठीक है, तो यहाँ पे ट्रू लिखेंगे या फॉल्स लिखेंगे? तो ट्रू नहीं लिखेंगे, यहाँ पे फॉल्स लिखेंगे। ठीक है, यहाँ पे फॉल्स लिखेंगे। क्यों? क्योंकि बंगाल नहीं ओडिशा जो है, ठीक है, प्रेजेंट ओडिशा जो है, तो उसका नाम था कलिंग पहले। अगला question, most Ashokan inscriptions are in Brahmi script. ठीक है, तो ये ट्रू है। ठीक है, ब्राह्मी स्क्रिप्ट जो है तो अर्ली ब्राह्मी से फिर दूसरी स्क्रिप्ट इवॉल्व हुई है, तो अधिकतर पुरानी जो अशोकन इंस्क्रिप्शन, जो अधिकतर इंस्क्रिप्शंस मिले वो ब्राह्मी स्क्रिप्ट में लिखे हुए हैं। क्लियर हो गया ये? तो ये ट्रू फॉल्स। अब इसको ऐसे रट के नहीं जाना है, फॉल्स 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 ट्रू। ठीक, आगे पीछे स्टेटमेंट को समझो, सबसे इंपॉर्टेंट ये कि आपको स्टेटमेंट समझ आना चाहिए। अब कैसे ही क्वेश्चन आ जाए घुमा के फिरा के आपसे बन जाएगा वो। ठीक है, तो इसे रटना नहीं है, समझना है। क्लियर हो गया ये? फोर्थ पे आओ अब, अगला क्या है, क्वेश्चन आंसर आ गए कुछ हमारे पास में। तो what were the problems that Ashoka wanted to solve by introducing Dhamma. ठीक है, धम्मा के प्रिंसिपल को इंट्रोड्यूस करके Ashoka किन समाज की किन समस्याओं से आ, समाधान चाह रहे थे। ठीक है, तो धम्मा का प्रिंसिपल जब उन्होंने इंट्रोड्यूस किया तो there were a number of problems that troubled Ashoka. कुछ कुछ परेशानी आ, समस्याएँ थी जिससे Ashoka परेशान थे। जैसे क्या थी, क्या क्या परेशानी थी, वही पूछा है क्वेश्चन में। तो he wanted that the slaves should be treated like all other human beings and there should be no religious conflict. धर्म के बीच में जो कंफ्लिक्ट्स थे तो वो ना हो, इस चीज से वो परेशान थे। वो चाहते थे स्लेव्स को इक्वली ट्रीट किया जाए, और इसीलिए उन्होंने क्या किया, इसीलिए उन्होंने धम्मा के प्रिंसिपल को लाए। ठीक है, तो Ashoka wanted to solve which problems, तो Ashoka wanted to solve these problems by introducing Dhamma. ठीक है, तो एक प्रॉब्लम ये हो गई। दूसरी प्रॉब्लम क्या थी, there were quarrel in family and among neighbours. ठीक है, नेबरर्स जो पड़ोसी थे उनके बीच में लड़ाइयां, ठीक है, आ, होती रहती थी। तो उन लड़ाइयों को सुलझाने के लिए जो एक फैमिली के अंदर भाई भाई लड़ रहे थे उसे सुलझाने के लिए Ashoka ने धम्मा का प्रिंसिपल का सहारा लिया। ठीक है, slaves and servants were ill treated, तो स्लेव्स और सर्वेंट जो थे जो इल ट्रीटेड थे उन्हें सही तरह से ट्रीटमेंट मिले। ठीक, फिर क्या है, decided to overcome this problem and try to solve such other problems with the introduction of his Dhamma. तो ये सारी जो समस्याएँ थी और इसके साथ साथ जो दूसरी भी समस्याएँ थी उन्हें सॉल्व करने के लिए Ashoka ने धम्मा के प्रिंसिपल को अडॉप्ट किया। क्लियर हुआ? तो अब देखो इसी क्वेश्चन से जुड़ा अगला क्वेश्चन भी है, what were the means adopted by Ashoka to spread the message of Dhamma. ठीक है, जो मैसेज था धम्मा का वो लोगों तक पहुँचाने के लिए Ashoka ने क्या तरीके का इस्तेमाल किया, किस तरीके का इस्तेमाल किया। ठीक है, अब मन में जल्दी से आंसर आ जाना चाहिए जैसे पूछा। तो सबसे इंपॉर्टेंट टर्म क्या लिखोगे, धम्मा महात्मास को अपॉइंट किया था ऑफिशियल्स को, जो क्या करेंगे जगह जगह जाके, ठीक है, they would go to different places and spread the message of Dhamma. ठीक है, तो Ashoka adopted several measures to spread the message of his Dhamma. What were those measures? तो he himself set an example before the people strictly following ahimsa. ठीक है, अहिंसा मतलब क्या, नॉन वायलेंस। तो उन्होंने खुद लोगों को पहले, जैसा हम बोलते हैं ना, जो आप बोल रहे हो पहले करके दिखाओ एक बार। तो Ashoka ने बोला कि हमें नॉन वायलेंस को अडॉप्ट करना है, बुद्धिज्म में अहिंसा का जो पाथ है, ठीक है, जो अहिंसा का पथ है उस पर चलना है हमें। तो उन्होंने यही बोला कि मैं खुद क्या कर रहा हूं, आज से मैं लड़ाइयां छोड़ रहा हूं। कलिंग वॉर के बाद उन्होंने कभी लड़ाई नहीं लड़ी, ठीक, ये हो गया। He appointed some officials known as Dhamma Mahatma to spread and explain the message of Dhamma, ठीक है। तो उन्होंने धम्मा महात्मा कुछ ऑफिशियल्स को अपॉइंट किया, ये ध्यान रखना ताकि क्या हो, जो धम्मा का मैसेज है वो लोगों तक पहुंचाया जा सके। क्लियर। फिर क्या होता है, he engraved the principle of Dhamma on rocks and pillars. तो पत्थरों पे, चट्टानों पे, पिलर्स पे उन्होंने क्या किया, धम्मा का जो मैसेज है वो लिखा, ताकि आज वो, आज उनके बाद में जो आने वाली जनरेशन है वो इस चीज को समझ सके, धम्मा के प्रिंसिपल को समझ सके। He built roads, dug wells and built rest house. तो धम्मा के प्रिंसिपल को उन्होंने ऐसे भी फैलाया कि भलाई करो, उन्होंने रोड बनाए, कुएं बनाए, रेस्ट हाउस बनाए, ठीक है। He arrange for medical treatment for both human beings and animals. तो ये सारे तरीके थे जिसके चलते उन्होंने क्या किया, धम्मा के प्रिंसिपल को, धम्मा के आइडिया को लोगों तक पहुंचाया। क्लियर हुआ क्वेश्चन नंबर फाइव भी। तो what what were the means adopted by Ashoka to spread the message of Dhamma? So these were the means adopted by Ashoka to spread the message of Dhamma. Clear हुआ? ठीक है, आगे देखो क्या है अगला question, why do you think slaves and servants were ill treated? सवाल कि आपको क्या लगता है क्यों स्लेव्स और सर्वेंट्स को इल ट्रीटमेंट मिलता था, मतलब उनके साथ गलत होता था, ठीक है, और गलत होता था तो इसमें आप जैसे धम्मा, Ashoka क्या कह रहे हैं अपने धम्मा के अंदर कि उनके साथ गलत नहीं करना है, तो do you think the orders of emperor would improve their condition? क्या आपको लगता है कि अगर एम्परर ऑर्डर दे देंगे तो उनकी कंडीशन सुधर जाएगी? तो हाँ, एम्परर के ऑर्डर से कंडीशन सुधर जाएगी, ठीक है। Give reasons for your answer, आपको इस आंसर को सपोर्ट करने के लिए क्या देना है, रीजंस देना होंगे। तो yes, we think that the slaves and servants were ill treated in society, ill treated in society because they have no political rights, ठीक है। स्लेव्स के साथ में इल ट्रीटमेंट होता था क्योंकि उनके पास कोई अधिकार नहीं होते थे, कोई पॉलिटिकल राइट्स नहीं होते थे। The order of the emperor could have made the slaves free, ठीक है। और जब आ, राजा खुद बोलेंगे कि स्लेव्स के साथ में इल ट्रीटमेंट नहीं होना चाहिए, हम उन्हें पॉलिटिकल राइट दे रहे हैं, अधिकार नहीं थे तभी उनका हनन होता था, तभी उनके साथ गलत होता था। अब राजा ने खुद बोल दिया कि नहीं, इनका अधिकार है, इनके साथ में आपको इल ट्रीटमेंट नहीं करना है, तो the order of emperor could have made the slave free, ठीक है। If the servants were ill treated then the master could be punished, और अगर आप सर्वेंट्स के साथ में, स्लेव्स के साथ में गलत करोगे then the master would be punished. जब ये चीजें होंगी तब जाके कहीं ना कहीं स्लेव्स के राइट्स को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। राजा का ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा यहाँ पे। क्लियर हुआ? तो इसी के साथ में लास्ट क्वेश्चन था, इसी के साथ में हमारा चैप्टर जो है Ashoka the emperor who gave up war, ये पूरी तरह से कंप्लीट होता है। सारे क्वेश्चन मैंने आपको कंप्लीट करवा दिए, थ्योरी पार्ट पे भी हमने सारी चीजों को देख लिया है, ठीक है। तो अब हम क्या कहेंगे, फाइनली हमारा चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हुआ, पूर्ण आहुति देते हैं, स्वाहा बोलते हैं, ठीक है, चैप्टर पूरा कंप्लीट हुआ। कैसा लगा, समझ में आई चीजें नहीं आई है, कमेंट सेक्शन में बताना, मजा आया ये भी बताना, नहीं आया तो वो भी बताना, ठीक है। Magnet brains पर इसी तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिकली वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल हैं। इन वीडियो लेक्चर्स को आप यूट्यूब चैनल पर, वेबसाइट पर दोनों जगह देख सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए magnet brains के बारे में। Next Video से अगला चैप्टर स्टार्ट करेंगे, नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। मिलते हैं वहां पर। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.